Good morning all of you. Good morning all of you. Very good morning. I think now सभी को वॉइस क्लियर आ रहा है बच्चों, ठीक है ना? वीडियो क्लियर है? Shall we start? Okay, so without wasting time we will going to start this session, ठीक है ना? तो कोशिश करेंगे बच्चों, यहाँ पे हम नए टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, नया सब्जेक्ट स्टार्ट कर रहे हैं और ये सब्जेक्ट जो है वो हम जल्दी ही ख़त्म करेंगे, क्योंकि यहाँ पे जिस हिसाब से सब्जेक्ट का वेटेज है उस हिसाब से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो यहाँ पे डिस्कस करने बहुत ज़रूरी हैं। और हीट ट्रांसफ़र बच्चों हमेशा से ऐसा सब्जेक्ट रहा है जिसकी वेटेज धीरे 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 एग्जाम्स में बढ़ती रही है, ठीक है ना। मतलब लास्ट 2019 की बात करें तो इतना ज़्यादा नहीं रही है, लेकिन 2018-17 की बात करें तो 17 में बहुत ज़्यादा आपको वेटेज देखने को मिली है पेपर में, वो भी किसी किसी सेशन के पेपर में जो है हीट ट्रांसफ़र की वेटेज अच्छी खासी रही है। लेकिन अगर वेटेज हम कम और ज़्यादा जो भी बोलें, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं कोई पी एस यूज होता है या कोई स्टेट लेवल एग्जाम होता है तो क्वेश्चन इससे ज़रूर आते हैं, ठीक है। हमारे और मेन बात है कि इसको सिलेबस कवर करना इसको बहुत आसान है, क्योंकि टॉपिक्स बड़े क्लासिफाइड हैं। क्लासिफाइड टॉपिक मतलब कि आपका, वही मैं कह रहा हूँ, इसलिए मैं एसएससी के हिसाब से ही नहीं, हीट ट्रांसफर के जो भी आपको फंडे बता दूंगा वो सभी पेपर के हिसाब से बता दूंगा, ताकि आपका कोई भी पीएसयूज में जो है वो कवर हो, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो भी फंडे आते हैं वो इजीली क्लासीफाई हैं, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास हीट ट्रांसफर के मोड्स की बात होती है, और जब हीट ट्रांसफर के मोड्स की बात होती है there is simply three types of modes of heat transfer, we all know that. वो है हमारा कंडक्शन, कन्वेक्शन एंड रेडिएशन। तो ऐसे में क्वेश्चन बड़ा क्लियर रहता है कि आइदर क्वेश्चन कंडक्शन से आएगा, कन्वेक्शन से या रेडिएशन से आएगा। तो आपके पास जो सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं ऑब्जेक्टिव में वो कंडक्शन और रेडिएशन से आते हैं, ठीक है। अगर सब्जेक्टिव प्रॉब्लम को डिस्कस करें तो सब्जेक्टिव हमेशा कंडक्शन से आता है, ठीक है। लेकिन ऑब्जेक्टिव की बात करें तो कंडक्शन और आपका रेडिएशन है, दोनों ही टॉपिक इंपॉर्टेंट है ऑब्जेक्टिव्स के लिए, ठीक है। कन्वेक्शन एक अच्छा खासा रिसर्चल टॉपिक है, तो कन्वेक्शन से बहुत ज़्यादा डेप्थ नहीं आता है, क्योंकि कन्वेक्शन जो है वो कंडक्शन के साथ यूज होकर हम सॉल्व कर लेते हैं, तो इसलिए कन्वेक्शन जो है वो सिर्फ और सिर्फ थोड़े बड़े पेपर में ही आपके पास आता है। क्लियर है? नहीं, गेट के लिए नहीं, गेट और ईएस की मैं बात नहीं करता हूं बच्चों कभी भी। बस जो कंटेंट गेट ईएस के लिए भी इंपॉर्टेंट होता है वो मैं बता देता हूं पॉइंट आउट करके कि ये गेट ईएस वाले को कर सकता है, ठीक है ना। बाकी गेट ईएस के हिसाब से मैं सिलेबस कवर नहीं कर रहा हूं, ये चीज मैं पहले ही क्लियर करके चलता हूं, ठीक है ना। आपको गेट में फायदा इससे होगा, डेफिनेटली होगा, लेकिन I am not here for GATE and ES, क्योंकि जो चीज पहले ही क्लियर करके चलो ज्यादा बेटर है, ताकि आप बाद में किसी भ्रम में ना रहें, ठीक है ना। तो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं बाकी सभी एग्जाम्स की, तो ऐसे में याद रखिए हीट ट्रांसफर की जब हम बात कर रहे हैं तो मैंने आपको कहा कि हीट ट्रांसफर में आपको सिर्फ एक ही चीज समझनी है कि जो हम थर्मोडायनेमिक्स में बात कर रहे थे तो थर्मोडायनेमिक्स में हम हीट की क्वालिटी की बात कर रहे थे, हीट के एक्सचेंज की बात कर रहे थे, लेकिन हीट कितनी तेजी से बॉडी में ट्रांसफर हो रहा है, हम ये बोल रहे थे कि एक बॉडी से दूसरी बॉडी में हीट ट्रांसफर हो रहा है, ठीक है ना, लेकिन हम ये नहीं बोल रहे थे कि एक बॉडी से दूसरी बॉडी में कितना तेजी से हीट ट्रांसफर हो रहा है। मतलब in heat transfer we discuss, we discuss the rate, rate of heat transfer. तो यहाँ पे मेनली हम डिस्कस करते हैं बच्चों रेट ऑफ हीट ट्रांसफर, कि जो हीट ट्रांसफर आपका हो भी रहा है वो कितना तेजी से हो रहा है, कितना धीरे से हो रहा है। तो the main thing is that the rate of heat transfer is in the हमारे किसी भी सिस्टम में। नाउ जब हम रेट ऑफ हीट ट्रांसफर की बात करते हैं तो फिर हमारे लिए वही है कि सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि what are the different modes of heat transfer. तो we all know that there are three modes of heat transfer, three modes of heat transfer. कोई भी दो बॉडीज के बीच में हीट ट्रांसफर जो है वो तीन तरीके से हो सकता है। We all know that there is a conduction, there will be the conduction, there can be convection and there can be radiation. ठीक है, जब हम Conduction की बात करते हैं बच्चों, जब हम Conduction की बात करते हैं तो याद रखिए यहाँ पे मेनली जो है, मेनली, ठीक है, मेनली हमें यही Conduction जो है वो सॉलिड बॉडीज में दिखाई दे-, देता है। मतलब Conduction और कन्वेक्शन होने के लिए, Conduction और कन्वेक्शन होने के लिए कोई ना कोई मॉलिक्यूलर मूवमेंट जो है वो होना बहुत जरूरी है। मतलब मॉलिक्यूलर, मॉलिक्यूलर मूवमेंट इज रिक्वायर्ड, ठीक है ना। मॉलिक्यूलर मूवमेंट इज रिक्वायर्ड मतलब क्या हुआ कि रिक्वायरमेंट ऑफ सम मीडियम, मतलब कोई ना कोई ऐसा मीडियम चाहिए जो ये हीट ट्रांसफर कर सके। हम अगर बोले कि यहाँ पे वैक्यूम है तो वैक्यूम में मतलब Conduction और कन्वेक्शन होना पॉसिबल नहीं है। Conduction फिर भी किसी बॉडी के अंदर अंदर हो सकता है, लेकिन कन्वेक्शन बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, ठीक है ना। तो इसलिए याद रखिए रेडिएशन ही एकमात्र ऐसा जरिया है जहाँ पे हम कहें we doesn't required any medium, does not required any medium. इसको किसी तरह के मीडियम की जरूरत नहीं है, मतलब कुछ बीच में कोई पार्टिकल, कोई मॉलिक्यूल, इस तरह के किसी की जरूरत नहीं है। ये directly body to body heat transfer हो सकता है थ्रू, ये directly body to body heat transfer हो सकता है थ्रू, थ्रू इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स।
इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, ठीक है, रेज बोल देते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेज, ठीक है, जिसके अंदर बच्चों हमारे आती है। तो याद रखिए, ये मैं आपको हीट ट्रांसफर जब बताऊं, रेडिएशन जब पढ़ाऊंगा तब बताऊंगा। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के अंदर क्या आती है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के अंदर आती है बच्चों हमारी इंफ्रारेड रेडिएशंस, इंफ्रारेड रेडिएशंस, ठीक है, प्लस सोलर रेडिएशंस, ठीक है ना, infrared radiations plus solar radiations. तो मतलब इंफ्रारेड और सोलर रेडिएशंस की मदद से ही हमारा हीट ट्रांसफर हो पाता है थ्रू रेडिएशन, इन्हीं रेज के थ्रू। याद रखिए इंफ्रारेड जो है उसमें सोलर रेड भी है और सोलर रेड जो है, ठीक है, एक इंफ्रारेड है और इंफ्रारेड के साथ सोलर, क्या क्या रेंज होती है बच्चों वेवलेंथ की, वो मैं सब रेडिएशन के टाइम पे बताऊंगा। अभी सिर्फ ये समझिए कि इंफ्रारेड है और सोलर है, तो सोलर के अंदर जो है वो इन, वही हमें सूरज से जो है वो क्या मिलती है, हमें गर्मी भी मिलती है और लाइट भी मिलती है, ठीक है ना। तो सोलर के अंदर जो है वो इंफ्रारेड भी आती है, ठीक है ना, सोलर के अंदर कुछ पार्ट ऑफ इंफ्रारेड भी आता है, ठीक है, वो कितना आता है वो सब आपको रेडिएशन में बताऊंगा मैं। तो कुछ पार्ट जो है इंफ्रारेड का भी आता है, कुछ पार्ट विजिबल लाइट का भी आता है और कुछ पार्ट अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस का भी आता है, ठीक है ना। तो सोलर रेडिएशंस याद रखिए, सोलर रेडिएशंस के अंदर जो है इंफ्रारेड रेज, ठीक है, infrared rays plus visible rays plus आपका दैट इज अल्ट्रावायलेट रेज, ये सब अल्ट्रावायलेट का भी पूरा पूरा नहीं, कुछ पार्ट आता है, ठीक है ना। तो इन सबको मिला के बच्चों हम क्या बोलते हैं, इन सबको मिला के हम लोग बोलते हैं थर्मल रेडिएशंस। इन सबको मिला के हम लोग बोलते हैं थर्मल रेडिएशन, ठीक है। जो मैं बोल रहा हूं वो सुन लेना क्योंकि थोड़ा छोटा छोटा लिख दिया मैंने, ठीक है, समझ आई बात। तो इन सबको मिला के हम बोलते हैं that is your thermal radiation. तो इसलिए रेडिएशन का फंडा बड़ा अच्छा क्लियर होता है बच्चों, उसके डिफरेंट लॉज होते हैं, काम करने का तरीका डिफरेंट रहता है, because it deals only in electromagnetic radiation, वो सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस में ही डील करता है, ठीक है ना, ठीक है ना, समझ आ रही बात। नाउ, नाउ हम जब कंडक्शन और कन्वेक्शन की बात करते हैं तो याद रखिए कंडक्शन जो है वो सिर्फ और सिर्फ होता है ड्यू टू कंडक्शन, ये ठीक है ना, ये हमें बता रहे हैं हीट ट्रांसफर किसके वजह से होता है, तो हमने बोला रेडिएशन में इनके वजह से होता है, तो कंडक्शन में, तो कंडक्शन में याद रखिए हीट ट्रांसफर होता है due to free electrons, कोई फ्री इलेक्ट्रॉन्स अवेलेबल है जो मूव कर सकता है बॉडी के अंदर, तो बॉडी के अंदर कोई फ्री इलेक्ट्रॉन्स अवेलेबल है जो मूव कर सकता है, तो यहाँ पे ओके सब कुछ हटा देते हैं, ठीक है। तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स जो है वो जो मूव कर सकता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, that is free electrons, movement of free electrons plus lattice vibrations, lattice vibrations. समझ आ रही बात? तो free electrons plus lattice vibrations की वजह से जो है वो कंडक्शन पॉसिबल हो पाता है। तो ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स और लैटिस वाइब्रेशन क्या है, इनसाइड द सॉलिड बॉडी। ये दोनों चीजें क्या होती हैं, ये इनसाइड दी सॉलिड बॉडी होती है, inside the body, specially solid body, specially solid body. तो ज्यादा अच्छा, ऐसा जरूरी नहीं है बच्चों कि सिर्फ सॉलिड बॉडी में ही कंडक्शन देखने को मिलेगा, लेकिन इन जनरल हमें ज्यादातर कंडक्शन जो है वो सॉलिड बॉडी में देखने को मिलेगा। लेकिन ये मत सोचिएगा कि सिर्फ कंडक्शन सॉलिड में ही होता है, ऐसा नहीं है, ठीक है ना। कंडक्शन लिक्विड में भी हो सकता है, ठीक है ना। बट याद रखिए मोस्टली जो है हमें सॉलिड बॉडी में ही देखने को मिलता है, इसलिए हमें ज्यादातर हमें सॉलिड ही नजर आता है, ठीक है। इसलिए मैंने बोला स्पेशली सॉलिड बॉडी, ठीक है ना, क्योंकि फ्री इलेक्ट्रॉन्स और लैटिस वाइब्रेशन जो है वह लैटिस तो उसी की बनेगी जिसका एक फिक्स्ड क्रिस्टल स्ट्रक्चर होगा, ठीक है ना। तो जिसका फिक्स्ड क्रिस्टल स्ट्रक्चर होगा उसमें हमें वाइब्रेशंस ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स की अवेलेबिलिटी देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे उस हिसाब से हम लोग बोलते हैं, ठीक है। नाउ कन्वेक्शन की बात करें तो कन्वेक्शन में याद रखिए बच्चों, कन्वेक्शन में जो होता है मेनली वो होता है फ्लूइड के ऊपर, मतलब जो भी फ्लूइड हमारा प्रेजेंट है वो फ्लूइड की वेलोसिटी हो गई, फ्लूइड की कंडक्टिविटी हो गई, ये सब काफी सारी फ्लूइड की प्रॉपर्टीज जो है वो इन्वॉल्व होती हैं। तो फ्लूइड का fluid, fluid molecular movement, fluid molecular movement, fluid का जो मॉलिक्यूलर मूवमेंट होता है, मतलब फ्लूइड किसी बॉडी के ऊपर से जा रहा है आ रहा है, ठीक है ना, तो डिपेंड्स ऑन फ्लूइड प्रॉपर्टीज, जो फ्लूइड की ही प्रॉपर्टीज हैं उन्हीं पे सब कुछ डिपेंड होता है, ठीक है ना। तो ये काफी लंबा और डिस्कशन का बहुत बड़ा फैक्टर होता है कि फ्लूइड की प्रॉपर्टीज वगैरह किस तरह की है, उस पर मेनली जो है ये डिपेंड कर रहा है, ठीक है ना। तो इसलिए यहाँ पे हमें सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि that is we have a, we have a fluid present always there, कि यहाँ पे क्या है कि कभी भी हमारा कोई कन्वेक्शन हो रहा है तो बॉडी के आसपास कोई ना कोई जो फ्लूइड है वो फ्लूइड प्रेजेंट जरूर रहता है, ठीक है। रेडिएशन वाला पार्ट पढ़ दूं एक बार, क्या बोला मैंने बच्चों, देख लो एक बार। मैंने बोला it doesn't required any medium radiation में, इट, इट यहाँ पे जो हीट ट्रांसफर होता है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेज के थ्रू होता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेज के अंदर आती है infrared rays plus solar radiations, और सोलर रेडिएशंस के अंदर आती है infrared rays, visible rays and ultraviolet rays, ठीक है। समझ आई बात, क्लियर है? तो ये हमने बोला।
ठीक है, क्लियर है इतना? नाउ तो ये है बच्चों, मैंने जो शॉर्ट में आपको बताया कि कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन जो है वो किस तरह के मोड ऑफ हीट ट्रांसफर कैसे पॉसिबल है। तो हमारी डेली लाइफ में ये तीनों ही तरह के मोड ऑफ हीट ट्रांसफर हम लोग यूज करते हैं अलग-अलग केसेस में, और कभी कभी इनके कॉम्बिनेशंस भी यूज करते हैं। मतलब हमारे पास जो कई ऐसे एग्जाम्पल्स भी हैं जहां पे हमारा कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन एक साथ देखने को मिलता है। तो एक एग्जाम्पल बहुत बार पेपरों में पूछा जाता है and that example is called boiler. तो याद रखिएगा बॉयलर एक ऐसा एग्जाम्पल है, बहुत बार पेपर में आ चुका है बच्चों। बॉयलर एक ऐसा एग्जाम्पल है which contains in boiler, in boiler heat transfer is due to, due to conduction, convection and radiation, ठीक है ना। तो ये एक बहुत पुराना और बहुत ज्यादा पूछे जाने वाला एग्जाम्पल है कि आपके पास ऐसा कोई मोड ऑफ हीट ट्रांसफर जिसमें तीनों ही तरह का जो है वो हीट ट्रांसफर, तीनों ही मोड से हीट ट्रांसफर हो रहा हो। तो यहाँ पे फर्नेस के थ्रू, रेडिएशन के थ्रू आपका सबसे पहले हीट ट्रांसफर होता है, फिर उसके बाद कन्वेक्शन के थ्रू, फिर उसके बाद कंडक्शन के थ्रू बॉडी के अंदर हीट जाता है, ठीक है ना। तो ये बेसिकली हमारी यहाँ पे कैलकुलेशंस होती है। नाउ अब हम बात करते हैं बच्चों, एक एक करके टॉपिक को उठाएंगे। तो यहाँ पे सीधा हम बात करते हैं सबसे पहले कंडक्शन की, ठीक है। तो देखिए, याद रखिए बच्चों, हीट ट्रांसफर से न्यूमेरिकल भी ठीक ठाक बन जाते हैं, ठीक है ना। तो मेनली आपको यहाँ पे बस कुछ चीजें बहुत अच्छे से समझनी है। तो मेनली हम सबसे पहले कंडक्शन और कन्वेक्शन को थोड़ा, कन्वेक्शन को थोड़ा समझेंगे, ताकि कंडक्शन में हम कहीं पर भी कन्वेक्शन के फंडे को लगाएं तो हमारे समझ में आए। नाउ जब हम बात करते हैं अब कंडक्शन की, तो जैसे कि हमने बोला कि कंडक्शन में जो हीट ट्रांसफर डिपेंड है वो हमारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स और लैटिस वाइब्रेशन पे डिपेंड है, है ना। तो याद रखिए हमने क्या बोला, कंडक्शन जो है उसमें जो है हीट ट्रांसफर, ठीक है ना, heat transfer is due to, due to availability, availability of free electrons. तो याद रखिए 70% जो हीट ट्रांसफर डिपेंड होता है वो लगभग सिर्फ फ्री इलेक्ट्रॉन्स की अवेलेबिलिटी पर डिपेंड होता है, एंड, एंड 30% जो हीट ट्रांसफर होता है कंडक्शन हीट ट्रांसफर वो लैटिस वाइब्रेशन पर डिपेंड करता है।
ठीक है ना। अब, अब ये तो आप समझते हैं कि फ्री इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं। फ्री इलेक्ट्रॉन्स तो मतलब ऑब्वियसली बात है, ठीक है ना, फ्री इलेक्ट्रॉन्स तो ऑब्वियसली बात है, आप सबको समझते हैं कि फ्री इलेक्ट्रॉन जो है आपका वो सिंपल किसी भी कॉन्फ़िगरेशन में हम देखते हैं कि कोई इलेक्ट्रॉन ऐसा है जो फ्रीली मूव करता है, वो किसी के साथ ज्वाइन नहीं हुआ है, तो वो मूवमेंट करके कंडक्शन करने में हेल्प करता है। तो 70% चीजें वही इन्वॉल्व होती हैं जिन मेटल्स में कोई फ्री इलेक्ट्रॉन्स अवेलेबल रहता है। लेकिन लैटिस वाइब्रेशंस क्या होती है बच्चों, तो जैसे कोई भी क्रिस्टल स्ट्रक्चर है, जैसे मैंने ये क्रिस्टल स्ट्रक्चर बोला, तो यहाँ पे क्या है, एटम्स ऐसे कनेक्टेड एक दूसरे के साथ। तो अगर मैं यहाँ से, यहाँ से हीट ट्रांसफर शुरू करता हूँ तो ये लैटिस वाइब्रेशंस ये हुई कुछ, ठीक है ना, ये स्ट्रक्चर जो है वो इस तरह से वाइब्रेट करके हीट ट्रांसफर आगे जा रहा है, फिर ये ऐसे वाइब्रेट करके हीट ट्रांसफर आगे ट्रांसमिट हो रहा है, तो that is called lattice vibration, ठीक है ना। तो लैटिस वाइब्रेशन मतलब ये क्रिस्टल स्ट्रक्चर जो है वो इस तरह से आगे ट्रांसमिट होता जाएगा अपने क्रि-, तो ऑब्वियसली बात है लैटिस वाइब्रेशन के थ्रू हीट ट्रांसफर अगर हो रहा है तो क्रिस्टल स्ट्रक्चर बिल्कुल परफेक्ट चाहिए। अगर क्रिस्टल स्ट्रक्चर मैं बीच में डिस्टॉर्ट कर दूँगा, मान लीजिए मैं बीच से क्रिस्टल स्ट्रक्चर अलग कर देता हूँ, यहाँ पे ये पार्ट जो है हटा देता हूँ, ठीक है, ये बीच में कोई बॉन्ड हटा दिया मैंने, या क्रिस्टल स्ट्रक्चर डिस्टर्ब कर दिया, या बीच से कोई एटम हटा दिया मैंने, मान लीजिए बीच से कोई एटम हटा दिया मैंने, मतलब एक तरह से डिफेक्टिव क्रिस्टल स्ट्रक्चर समझ लीजिए। तो अगर मैं ऐसा कुछ कर देता हूँ तो अब वाइब्रेशंस प्रॉपर देखिए हो नहीं पाएगा। तो अगर वाइब्रेशन प्रॉपर नहीं हो पाएगा, अब ये डिस्टॉर्ट हो गया ना स्ट्रक्चर, तो अगर ये वाइब्रेशन अब प्रॉपर नहीं हो पा रहा है तो आगे हीट ट्रांसफर भी प्रॉपर नहीं होगा, ठीक है ना। तो इसीलिए मोड ऑफ हीट ट्रांसफर में अगर लैटिस वाइब्रेशन के थ्रू हीट ट्रांसफर हो रहा है तो उसके लिए जो है इन्वॉल्व होना चाहिए एक परफेक्ट क्रिस्टल स्ट्रक्चर। इसीलिए बच्चों यहाँ पे जो हमारा डायमंड होता है वो एक परफेक्ट एग्जाम्पल होता है डायमंड हमारा, कि डायमंड में कोई भी फ्री इलेक्ट्रॉन अवेलेबल नहीं होता है, फिर भी 100% हीट ट्रांसफर जो है डायमंड में वो सिर्फ और सिर्फ लैटिस वाइब्रेशन के थ्रू होता है, जबकि हम कह रहे हैं लैटिस वाइब्रेशन के थ्रू जनरली सिर्फ 30% ही होता है। लेकिन diamond is an exceptional case जिसमें हीट ट्रांसफर जो है वो टोटल टोटल वाइब्रेशन के थ्रू ही हो जाता है, because it has a perfect crystal structure, ठीक है ना, उसमें जो है वो एक परफेक्ट क्रिस्टल स्ट्रक्चर होता है। समझ आ गई बात, क्लियर है ना? नाउ अब आगे देखें तो यहाँ पे हम ये कह रहे हैं बेसिकली इस तरह से, तो डायमंड एक अकेला यानी का एग्जाम्पल है, diamond is an only example, diamond is an exceptional case in which 100% heat transfer is due to lattice vibration only, ठीक है ना, as, as it has no free electrons available. तो यहाँ पे जो भी वाइब्रेशंस के थ्रू ही होगा हमारा वही हीट ट्रांसफर होगा और वो काफी अच्छा होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे याद रखिएगा it has perfect crystal structure, perfect crystal structure, ठीक है। नाउ अब कंडक्शन के मोड ऑफ हीट ट्रांसफर को समझने के लिए यहाँ पे हमारे पास याद रखिए बच्चों, हीट ट्रांसफर में जो भी लॉज डिस्कस होंगे these laws are very very important. यहाँ पे चाहे वो कंडक्शन के लिए कोई लॉ दिया जाए, कन्वेक्शन के लिए दिया जाए या रेडिएशन के लिए दिया जाए, ठीक है ना, ये सभी लॉ जो है वो काफी इंपॉर्टेंट है। तो लॉज आपके ऊपर जरूर पेपर में पूछे जाते हैं, ठीक है ना, कि ये लॉ किसके लिए बताया गया है। तो याद रखिए कंडक्शन के लिए हम सबसे पहले डिफाइन करते हैं that is called Fourier law of, Fourier law of heat conduction, ठीक है ना। तो जब हम Fourier law of heat conduction की बात करते हैं तो यहाँ पे बहुत अच्छे से समझना जरूरी है कि लॉ क्या क्या रहा है। लॉ क्या है क्या रहा है यहाँ पे, दैट इज कि कोई बॉडी है, उसके एक साइड कहीं टेम्परेचर टी वन है, उसके एक साइड कहीं टेम्परेचर टी वन है, ठीक है ना। Fourier law of heat conduction लिखा है बच्चों बस, तो ये मत सोचिएगा कि दिख नहीं रहा है, समझ नहीं आ रहा है, ठीक है। यहाँ टेम्परेचर टी वन है और यहाँ कहीं टेम्परेचर जो है वो टी टू है, ठीक है। तो अगर मैं एक्स डायरेक्शन में हीट ट्रांसफर देख रहा हूं, मतलब एक्स डायरेक्शन में इधर से इधर हीट ट्रांसफर देख रहा हूं, ठीक है ना, और यहां से यहां तक दोनों के बीच में कहीं पर भी कोई डिफरेंस है, मतलब विड्थ का difference, L is the difference of the width, और यहाँ पे जो जहां से हीट ट्रांसफर हो रहा है वो बॉडी का एरिया जो है, एरिया ऑफ एक्सपोजर ए है। तो ऐसे में इस टी वन टेम्परेचर से हीट ट्रांसफर जो है वो टी टू की तरफ होगा कुछ इस तरह से लीनियर डायरेक्शन में, ठीक है ना, इस तरह से लीनियर डायरेक्शन में। और मैं कोई छोटा सेक्शन बीच का काट के देखूं तो मान लीजिए मैंने कोई छोटा सेक्शन बीच का काट के देखा इसका स्लोप चेक करने के लिए, तो मान लीजिए मैंने कोई डी एक्स लेंथ को देखा कि डी एक्स लेंथ में हीट ट्रांसफर कैसा हो रहा है, तो वहां पे मेरे को टेम्परेचर चेंज मान लीजिए कोई डी टी नजर आया, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम हीट ट्रांसफर जो है वो कैसे दिखाते हैं, Q is directly proportional to that is A D T upon D X, simple. कुछ इस तरह से फूरियर लॉ जो है वो हीट ट्रांसफर को डिफाइन करता है कि Q is directly proportional to A D T upon D X. लेकिन अब ये जो हीट ट्रांसफर की जो स्लोप है ये चेंज होता रहेगा मटेरियल टू मटेरियल, ये चेंज होता रहेगा मटेरियल टू मटेरियल। तो मतलब यहाँ मटेरियल प्रॉपर्टी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको हम थर्मल कंडक्टिविटी कहते हैं। तो जब हम ये लगाते हैं Q is equals to K A D T upon D X जब हम बराबर करते हैं। तो याद रखिए यहाँ पे हम माइनस का यूज करते हैं, हम एक्स डायरेक्शन में चल रहे हैं तो एक्स डायरेक्शन में चलेंगे तो माइनस साइन लगाएँगे। माइनस साइन लगाने का सीधा सीधा मतलब ये होता है बच्चों, that is this negative sign indicates that, negative sign indicates that कि heat is transfer, heat is transferred from high temperature to low temperature, temperature to low temperature. तो याद रखिए आपको माइनस साइन कब यूज करना है कब नहीं करना है, ये चीज का ध्यान रखना पड़ेगा बच्चों। अगर आप यहाँ माइनस साइन लगा रहे हो तो याद रखिए टेम्परेचर चेंज फिर वही लिखोगे आप, फाइनल माइनस इनिशियल, मतलब T two minus T one, तो it should be T two minus T one. अगर आप already T one minus T two high minus low लिख रहे हो तो then no need to add any sign, तो तब आपको यहाँ पे साइन लगाने की जरूरत नहीं है। समझ आ रही है बात, क्लियर है? क्या बोल रहा हूं मैं कि यहाँ पे अगर आप माइनस साइन यूज कर रहे हो तो फिर टेम्परेचर का जो चेंज है वो T two minus T one ही लिखेगा, ठीक है ना। और लेकिन अगर आप T one minus T two लिख रहे हैं ऑलरेडी, मतलब बड़े में से छोटा ही माइनस कर रहे हैं, तो फिर there is no need of applying any negative sign, क्योंकि नेगेटिव साइन है ही, इसीलिए वहां पे हमने लगाया ताकि जो है, what is this, मतलब समझा नहीं तुम लोग, अभी बता रहा हूं बच्चों कंडक्टिविटी डायमंड की क्या है वो सब अभी बता रहा हूं, अभी लिखा रहा हूं मैं प्रॉपर, अभी सिर्फ समझिए कि क्या बोल रहे हैं। तो इसीलिए जो mode of heat transfer through conduction होता है, तो फूरियर लॉ क्या कहता है, तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा बड़ा बड़ा लिख देता हूं, दैट इज कॉल्ड, अगर एक्स डायरेक्शन में हम निकाल रहे हैं तो याद रखिए यहाँ पे हम हीट ट्रांसफर निकाल रहे हैं, उसके अपने कुछ एजम्पशंस हैं बच्चों, ठीक है ना, उसके अपने कुछ एजम्पशंस हैं, जैसे कि कुछ बेसिक एजम्पशंस अगर मैं बोलूं तो यहाँ पे आपको साफ दिखाई दे रहा है कि हम हीट ट्रांसफर सिर्फ एक ही डायरेक्शन में ले रहे हैं कि एक्स डायरेक्शन में हीट ट्रांसफर कितना हो रहा है। तो इसका मतलब it is a one dimensional heat transfer, it is assumption जो हम ले रहे हैं इस लॉस के वो क्या है, it is one dimensional heat transfer हम लोग ले रहे हैं। हम लोग कहीं पर भी टाइम के साथ फैक्टर को लेके नहीं चल रहे हैं, तो it is a steady state, steady state heat transfer, ठीक है ना। तो इस तरह के जो मोड है हम लोग लेके चल रहे हैं। बाकी होमोजीनियस बॉडी लेके चल रहे हैं, होमोजीनियस बॉडी मतलब बॉडी का हीट ट्रांसफर जो है वो वेरी नहीं कर रहा है, बॉडी के अंदर सेम है पूरा, ठीक है ना। तो याद रखिए होमोजीनिटी बॉडी की लेके चल रहे हैं, ठीक है। बाकी आइसोट्रॉपिक ये सब प्रॉपर्टीज भी हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं, पर बेसिक एजम्पशंस ये हैं। तो हीट ट्रांसफर फॉर्मूला क्या कहता है, Q is equal to minus K A D T upon D X.
ठीक है, तो ये हमारा Fourier law of heat conduction है। लेकिन जब इस लॉ को हम एक फाइनाइट साइड के लिए लगाते हैं, मतलब एल विड्थ के लिए लगाएँगे और T one T two temperature change देखेंगे, तो what we will write, we will write Q X is equals to K A D T. D T मतलब T one minus T two. अब मैं टी वन बड़े में से छोटा माइनस कर रहा हूं तो फिर नेगेटिव साइन लगाने की जरूरत नहीं है। अपॉन लेंथ कितना है एल, तो we will write like this, ठीक है ना। जब हम एक फाइनाइट हमें वैल्यूज दी होंगी तो तब हम इसको ऐसे लिखेंगे, इन डिफरेंशियल फॉर्म हम सिंपल इसको ऐसे लिखेंगे। तो ये है हमारा फिर डायरेक्टली फॉर्मूला, ठीक है ना, Q is equal to K A T one minus T two upon L, ठीक है ना, जो हमारी विड्थ है। तो यहाँ पे हमें याद रखना है बच्चों कि जब हम कंडक्शन हीट ट्रांसफर को कंपेयर करें, ठीक है ना, तो this is called thermal conductivity, this K is called thermal conductivity. Now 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 अब इस के के बारे में अपने आप में कई सारे क्वेश्चंस हमें देखने को मिलते हैं, तो के की बात करते हैं सबसे पहले यहाँ पे। तो याद रखिए that K is called thermal conductivity. और थर्मल कंडक्टिविटी क्या है? प्रॉपर्टी ऑफ बॉडी है, प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल। तो ये एक मटेरियल प्रॉपर्टी है, जिस तरह का भी मटेरियल हम लोग यूज कर रहे हैं कंडक्शन के लिए, ठीक है ना, जिस तरह का भी मटेरियल हम लोग यूज कर रहे हैं कंडक्शन के लिए, उसकी जो प्रॉपर्टी कहलाती है वो कंडक्टिविटी कहलाती है। Area is perpendicular to heat flow is constant, बिल्कुल ये भी आप कह सकते हैं, ठीक है। नाउ तो थर्मल कंडक्टिविटी की अगर हम बात करें बच्चों, तो एक बेसिक सी चीज देखिए, सबसे पहले यूनिट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी क्या होगी। तो हमने यहाँ पे बोला के, तो के को मैं क्या बोल सकता हूँ, K is equal to Q into L upon A D T, है ना, ये भी बोल सकता हूँ। तो यहाँ पे अगर मैं बोलूँ हीट ट्रांसफर, ठीक है ना, तो हीट ट्रांसफर की अगर मैं बात करूँ तो हीट ट्रांसफर मेरा मान लीजिए क्या है, जूल पर सेकंड में हो रहा है, दैट इज वॉट, वॉट में हीट ट्रांसफर हो रहा है, that is metre, that is metre square and that is kelvin. तो क्या हुआ ये वॉट पर मीटर केल्विन, मीटर से मीटर कटा, it will become watt per metre kelvin. समझ आई बात, समझ आई बात इतनी? तो याद रखिएगा बच्चों, the unit of thermal conductivity जो हम लेंगे that will be watt per metre kelvin. Clear है ना इतना? ठीक, तो K is watt per metre kelvin, ठीक है। और एक और चीज याद रखिए बच्चों, जब हम Q लिख रहे हैं, जब हम Q लिख रहे हैं ये वॉट में है, that is called our heat transfer, कितना हीट ट्रांसफर हुआ ये हम वो निकाल रहे हैं। लेकिन जब हम Q को हम लोग Q बाय A मतलब Q एरिया को इसके नीचे ले जाते हैं, ठीक है, ये चीज बता दूं, जब एरिया को यहां से हटा के इसके नीचे ले जाते हैं मतलब heat transfer per unit area निकालते हैं, मतलब वॉट पर मीटर स्क्वायर निकालते हैं।
ठीक है ना। तो जब हम Q बाय A निकालेंगे कहीं, या आपको पेपर में बोलेगा Q बाय मतलब हीट ट्रांसफर निकालिए per unit area watt per metre square में, तो वॉट पर मीटर स्क्वायर में जब भी हीट ट्रांसफर लिखेंगे that is called heat flux, इसको हीट फ्लक्स बोलते हैं, ठीक है ना। तो जरूरी नहीं है कि हीट फ्लक्स लिखा हो तभी आप पहचानोगे, आप यूनिट से पहचानिए। अगर हीट वॉट पर मीटर स्क्वायर में दी है तो ऑटोमेटिकली इसका मतलब है Q बाय A, तब आपको एरिया वहां लिखने की जरूरत नहीं है फॉर्मूले में, ठीक है ना। तब यहाँ फॉर्मूले में एरिया लिखने की जरूरत नहीं है, इस चीज का भी ध्यान रखिएगा। क्लियर है? ठीक है। तब ऐसे में आप डायरेक्टली लिख सकते हैं आपका Q बाय A का डायरेक्ट वैल्यू वहां पे पुट कर सकते हैं, ठीक है। तो थर्मल कंडक्टिविटी होती है बच्चों हमारी वॉट पर मीटर केल्विन। नाउ इसकी अगर हम डायमेंशनल फॉर्मूला देखें तो वॉट हमारा क्या होता है बच्चों, what is our joule per second, what is our joule per second. तो वॉट को मैं बोलूं joule per second upon metre और केल्विन। जूल क्या होता है हमारा, न्यूटन मीटर, तो newton metre per second metre kelvin, समझ रहे ना बात। Joule is newton metre per second metre, metre से मीटर कटा, ठीक है ना। What is newton per second kelvin. Now what is newton, newton is M L T minus two, तो M L T minus two, तो ये पर सेकंड भी ऊपर जाएगा तो that will become T minus three and theta minus one, ठीक है ना। M L T minus three theta minus one, that will be the dimensional formula for thermal conductivity, ठीक है ना। क्लियर है, समझ गए सब लोग, ठीक है ना। M L T minus two और माइनस टू नीचे टी है वो भी ऊपर लिख दें, M L T minus three theta minus one. तो याद रखिएगा बच्चों, ठीक है ना, that is the dimensional formula for thermal conductivity. Very good. Now अब याद रखिए कुछ थर्मल कंडक्टिविटीज आपको क्लियर कट पता होनी चाहिए, उसके बारे में भी कुछ चीजें पूछता है तो वो भी क्लियर कट पता होनी चाहिए। तो आइए कुछ थर्मल कंडक्टिविटी के बारे में भी हम लोग लिख लें नाउ, क्योंकि यहाँ पे कुछ छोटे-छोटे क्वेश्चन जो हैं वो थर्मल कंडक्टिविटी के ऊपर भी जरूर बनते हैं। देखिए अब जो mode of heat transfer conduction जितना बेटर तरीके से करेगा, मतलब वहां पे समझो उसकी थर्मल कंडक्टिविटी इतनी ज्यादा होगी। तो जैसे हमने बोला था डायमंड, एक्सेप्शनल डायमंड, तो डायमंड की थर्मल कंडक्टिविटी बच्चों बहुत ज्यादा होती है, that is about 2300 watt per metre kelvin, about 2300 watt per metre kelvin. अगर इसके बाद हम बात करें तो इसके बाद आता है हमारा silver, silver it have 400 watt per metre kelvin, तो अराउंड 400 वाट पर मीटर केल्विन हमारा सिल्वर होता है। तो डायमंड सबसे पहले, फिर सिल्वर, फिर बात करें कॉपर, फिर एल्युमिनियम, इस तरह से जो है ये ऑर्डर लगा होता है। तो ये ऑर्डर के ऊपर भी जो है वो क्वेश्चन पूछे गए हैं, वैल्यूज तो सबकी कमी पूछी गई है। तो से-, अगर हम ये बस याद रखने का, क्योंकि कोई अब देखो ना अंतर कितना है, सिल्वर एकदम से 400 है और डायमंड एकदम से क्या है 2300 है, ठीक है।
थ्री हंड्रेड है। तो यहाँ पे याद रखिए, उसके बाद हम कॉपर की बात करें तो ये लगभग वैल्यू 385 के आसपास हो जाती है, 385 वाट पर मीटर केल्विन। और अगर उसके बाद हम एल्युमिनियम की बात करें तो ये दो हज़ार दो सौ के आसपास हो जाती है। एल्युमिनियम की बात करें तो it is about 200 watt पर मीटर केल्विन, ठीक है ना। तो ये ऑर्डर आप इस तरह से याद रख सकते हैं, क्लियर है। तो नाउ और स्टील की बात करें तो वो इससे भी नीचे हो जाएगी, लगभग 40-50 के आसपास जो है स्टील की हो जाती है, 45 के आसपास वैल्यू, 20 टू 45 लिख सकते हो आप, 20 टू 50 दिया रहता है कहीं कहीं पर। तो ये हमारे मेटल्स के केस में कुछ इस तरह से जो है वो हमारा थर्मल कंडक्टिविटी वेरी करती है, क्लियर है। तो जनरली जो हमारे सारे मेटल्स होते हैं वो लगभग कंडक्टिव ही माने जाते हैं, ऑल मेटल्स जो है वो उसमें हम लगभग जो है और मेटल्स को जो है कंडक्टिव ही मान के चलते हैं, ठीक है। लेकिन कुछ होते हैं जिनको हम बोलते हैं हैविंग लो थर्मल कंडक्टिविटी, ठीक है ना। तो ऑल मेटल्स आर जनरली गुड कंडक्टर, ठीक है ना। मेटल जनरली अच्छे ही कंडक्टर्स होते हैं, ठीक है। लेकिन those materials, those materials having low thermal conductivity, ऐसे मटेरियल जिनकी थर्मल कंडक्टिविटी लो होती है बच्चों, तो याद रखिए ऐसे मटेरियल को हम लोग कहते हैं insulators, these are called insulators, ठीक है ना। ऐसे मटेरियल्स को हम इंसुलेटर्स बोलते हैं। तो इनकी थर्मल कंडक्टिविटी जो है वो काफी कम होती है, those materials having low thermal conductivity, उनको कहते हैं हम इंसुलेटर्स। तो इसमें बच्चों आपने कई सारे नाम सुने होंगे, जैसे हमारे यूज कहाँ कहाँ है, जैसे फर्नेस हम लगाते हैं तो उस फर्नेस की आउटलाइनिंग करने में हमारा यूज होता है। कोई हम वॉल बना रहे हैं, एडियाबेटिक वॉल क्रिएट करना चाह रहे हैं तो उसमें हम इंसुलेटर्स का यूज करेंगे। तो ऐसे कई सारे हमारे एग्जांपल्स हैं जहां पे हम इस तरह के इंसुलेटर्स का यूज करते हैं, और कई ऐसे बाय डिफॉल्ट केसेस भी हैं जिसमें इंसुलेटर्स का यूज होता है, ठीक है ना। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे, जैसे कि कुछ नाम हम नोट कर सकते हैं, जैसे एबेस्टस हो गया, रिफ्लेक्टिव, और इनका मेनली आप याद रखिए लगभग वैल्यू जो है वो वन से कम या वन के आसपास ही वैल्यू हमें देखने को मिलती है, तभी हम इन्हें इंसुलेटर्स कहते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम अगर बात करें, हाँ प्योर मेटल, तो बच्चों याद रखिएगा हम, हमने बोला ना जितना फिक्स स्ट्रक्चर, जितना सही सब कुछ होगा उसकी थर्मल कंडक्टिविटी उतनी बेटर होगी। तो प्योर मेटल की जो है थर्मल कंडक्टिविटी हमेशा ग्रेटर होती है एलॉय से। तो प्योर मेटल जो होगा हमारा उसकी थर्मल कंडक्टिविटी हमेशा बेटर होगी किसी एलॉय से। एलॉय मतलब जो मिक्स करके बनाया जाएगा, ठीक है ना, समझ आई बात। तो ये भी हम पॉइंट नोट कर सकते हैं।
ठीक। नाउ अब यहाँ पे मैं क्या बोल रहा हूँ, इंसुलेटर्स के नाम। इंसुलेटर्स जैसे एबेस्टस, बड़ा कॉमन से इंसुलेटर्स है, रिफ्रैक्टरी ब्रिक, रिफ्रैक्टरी ब्रिक जो हम फर्नेस वगैरह में लगाते हैं हाई टेम्परेचर को झेलने के लिए, that is called refractory brick. Glass wool, glass wool भी जो है वो एक इंसुलेटर होता है, आप गूगल में इमेज करके कभी देख सकते हैं ग्लास वूल किस तरह से दिखाई देता है, ठीक है ना। ग्लास वूल भी जो है वो एक हमारा करीब इस तरह का एक फाइबर टाइप का आपको दिखाई देगा, आप देख लीजिएगा मेटल को, ठीक है। Polyurethane foam, polyurethane foam, polyurethane foam, इनका सबका अपना अपना यूज है बच्चों, इन सबका जो है अपना अपना यूज है। जैसे रिफ्रैक्टरी ब्रिक आपको फर्नेस में लगी दिखाई देती है, फर्नेस की आउटलाइनिंग के लिए रिफ्रैक्टरी ब्रिक का यूज करते हैं। पॉलीथ्री यूरिन आपको रेफ्रिजरेटर्स वॉल जो होती है, रेफ्रिजरेटर की, भाई रेफ्रिजरेटर में हीट ट्रांसफर को रोकना होता है ना, तो रेफ्रिजरेटर की जो वॉल होती है उसमें भी आपको दिखाई देती है, that is called refrigerator wall, ठीक है। तो रेफ्रिजरेटर का कैबिनेट बनता है वो हमारा पॉलीयूरिथीन फॉर्म का बनता है। कभी आप उसको, अ, कहीं रिपेयर आपने देखा होगा अंदर, तो आपको बड़ा हल्का लाइट मेटल उसमें दिखाई देगा, उसके बीच में लेयर में जो स्टील बाहर से मेटल की लेयर है उसके बीच में जो है वो इस तरह का पॉलीयूरिथीन फॉर्म होता है, ताकि हीट ट्रांसफर जो है वो मेंटेन रहे, ठीक है ना। तो रेफ्रिजरेटर की वॉल्स बनती है हमारी इससे। तो इनकी भी अगर थर्मल कंडक्टिविटी आप देखोगे तो पॉलीयूरिथीन फॉर्म की लगभग 0.02 वाट पर मीटर केल्विन होती है। तो आप देख सकते हो कितना कम इसका वैल्यू होता है, 0.02 वाट पर मीटर केल्विन। अगर हम बात करें ग्लास वूल की तो ये होती है लगभग 0.075 वाट पर मीटर केल्विन, ठीक है। थोड़ा बहुत वेरीज कर सकती है बच्चों वैल्यूज, ठीक है ना, क्योंकि समझ आई बात, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। एबेस्टस की हमारी होती है बच्चों दैट इज 0.2 वाट पर मीटर केल्विन, और रिफ्रैक्टरी ब्रिक की होती है हमारी जीरो पॉइंट, अ, लगभग seven five nine, zero point nine, zero point nine watt पर मीटर केल्विन। तो ये कुछ वैल्यूज होती है हमारे पास जो हमारे इंसुलेटर्स में आ जाती हैं, ठीक है ना। तो इंसुलेटर्स में आप कुछ ऐसी वैल्यू नोट कर सकते हैं। तो वही मैंने कहा लेस देन 1 आपको दिखाई दे रही है इतनी कम, तो उसको हम बहुत लीस्ट मान के चलेंगे, तो वो ऑटोमेटिकली अंडरस्टैंडेबल है, ठीक है ना। लेकिन जो ये यूज हो रहे हैं ना वो जो फर्नेस में, इनकी जरूर पूछ सकता है वैल्यू। रिफ्रेक्ट, रेफ्रिजरेटर वॉल्स ये बहुत जरूरी पूछ सकता है, पॉलीयूरिथीन फॉर्म, ठीक है ना। तो ये हम लोग जो है वो यहाँ यूज करते हैं, ठीक है। नाउ अब देखिए, ये तो हमने बात करी मेटल्स के केसेस की, ये तो हमने बात करी मेटल्स के केसेस की, सॉलिड बॉडीज के केसेस की। तो सॉलिड बॉडीज में आप लोगों ने देखा कि सॉलिड बॉडीज में जो है वो Conduction के थ्रू हीट ट्रांसफर होता है, समझ में आता है। लेकिन ऐसा मैंने कहा जरूरी नहीं है कि सिर्फ सॉलिड बॉडीज में ही हीट ट्रांसफर Conduction होगा।
ठीक है ना। हीट ट्रांसफर कंडक्शन जो है वो सॉलिड बॉडीज के साथ साथ हमें हमारे लिक्विड और गैसेस में भी देखने को मिलता है। तो याद रखिए जो हीट ट्रांसफर है वो लिक्विड और गैसेस में भी देखने को मिलता है। तो जब हम लिक्विड और गैसेस की बात करते हैं तो लिक्विड गैसेस में समझना जरूरी है कि वहाँ हीट ट्रांसफर किसके वजह से होता है। जैसे हमने यहाँ पे बोला सॉलिड बॉडी में हम बोल रहे हैं उसका एक फिक्स क्रिस्टल स्ट्रक्चर है, तो इसलिए लैटिस वाइब्रेशन भी हो रही है, कोई फ्री इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है वो भी हो रहा है। लेकिन गैसेस में कोई स्ट्रक्चर तो हो नहीं सकता, तो गैसेस में कैसे हीट ट्रांसफर होता है बच्चों? तो आपको पता है गैसेस में मॉलिक्यूल जो है, ठीक है ना, वो आपस में इधर उधर इधर उधर रैंडम मोशन करते हैं। तो जब वो रैंडम मोशन करते हैं तो कोई मॉलिक्यूल जो है वो एक दूसरे से क्या करता है, कंटिन्यूअसली एक दूसरे से कोलोजन करते हैं। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है इनका आपस में कोलोजन। तो कोई एक मॉलिक्यूल जो है वो दूसरे मॉलिक्यूल से आके ऐसे टकराएगा कंटिन्यूअस, तो उससे क्या होगा, एक तो मोमेंटम ट्रांसफर होगा, ठीक है ना, और साथ साथ जो है वो एनर्जी का ट्रांसफर हमारा होता है। तो जितने ऐसे कोलोजन होंगे, हमारे रैंडम मोशन होगा, जितने कोलोजन होंगे उससे क्या होगा, हीट ट्रांसफर जो है आपका कंडक्शन के थ्रू बढ़ेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे वही है कि मॉलिक्यूलर कॉन्टैक्ट होना बहुत जरूरी है, तभी हम उसे कह सकते हैं conduction of mode of heat transfer, ठीक है। ये अर्थ समझिएगा बच्चों कि कोई बॉडी है, उस बॉडी में कोई मॉलिक्यूल आता है और हीट लेके चला जाता है, that is not conduction, that is convection, ठीक है। मॉलिक्यूल के किसी बॉडी के सरफेस पे हीट है, हाई टेम्परेचर है, कोई लो टेम्परेचर मॉलिक्यूल आए और हीट को लेके चला जाए, that is your convection heat transfer. लेकिन मॉलिक्यूल जो है वो अपनी जगह में रहते हुए सिर्फ एक दूसरे से कोलाइड करें, मतलब यहाँ पे मॉलिक्यूलर मूवमेंट करें, कोलाइड करें और मोमेंटम ट्रांसफर करें एक दूसरे के साथ, तो दैट इज कॉल्ड कंडक्शन। अगर यहाँ पे कोई एक बॉडी सिर्फ ऐसे रहती है और दूसरी बॉडी उसके ऊपर से हीट लेके चले जाती तो वो कन्वेक्शन होता। तो कन्वेक्शन जो है वो सरफेस से होता है, लेकिन यहाँ बॉडी के अंदर से एक दूसरे के थ्रू मोमेंटम ट्रांसफर हो रहा है तो इसको हम कंडक्शन बोलते हैं। इसीलिए ये तो आसान रहता है कि चलिए फ्लूइड है तो कन्वेक्शन है और सॉलिड है तो कंडक्शन है, लेकिन जब फ्लूइड में भी कंडक्शन हमें देखने को मिलता है तो कई बार कंफ्यूजन हो जाता है। तो इसलिए याद रखिएगा heat, uh, conduction in a gases जब हम बात करते हैं, कंडक्शन इन अ गैसेस जब हम बात करते हैं तो याद रखिएगा कंडक्शन जब गैसेस की बात करेंगे तो हमारा यहाँ पे दो पॉइंट हैं, due to heat transfer is due to heat transfer किसके वजह से होगा, तो पहला पॉइंट होता है दैट इज, पहला पॉइंट यहाँ पे कहता है दैट इज मॉलिक्यूलर मोमेंटम, ठीक है ना, molecular momentum will transfer, मॉलिक्यूलर मोमेंटम ट्रांसफर, और दूसरा जो है वो है डायरेक्टली, डायरेक्टली मॉलिक्यूलर कोलोजन। समझ लीजिए इलास्टिक कोलोजन जो है मॉलिक्यूल का, उसके वजह से डायरेक्टली इलास्टिक कोलोजन, ठीक है। इसीलिए जब हमसे ये पूछा जाता है, इसीलिए जब हमसे ये पूछा जाता है कि भाई अगर हम गैसेस का टेम्परेचर राइज करते हैं तो थर्मल कंडक्टिविटी बढ़ती है या घटती है, ठीक है ना। तो अब देखिए, अब आप आंसर से समझ सकते हैं कि हीट ट्रांसफर किसके वजह से हो रहा है। हीट ट्रांसफर आपस में टकराने की वजह से हो रहा है, अपना आपस में मॉलिक्यूलर मोमेंटम की वजह से हो रहा है, मोर रैंडमनेस होने की वजह से हो रहा है। जितने ज्यादा कोलोजन होंगे उससे उतना ज्यादा हीट ट्रांसफर होगा। तो ऐसे में फिर साफ है बच्चों, जब हम गैसेस में, गैसेस में टेम्परेचर को अगर हम राइज करेंगे तो थर्मल कंडक्टिविटी ऑल्सो इंक्रीज। तो that's why if temperature of gases rises, its thermal conductivity, its thermal conductivity also increases, ठीक है ना। इसकी थर्मल कंडक्टिविटी जो है वो भी इंक्रीज करती है। Why? Due to more randomness, more randomness, temperature rise होगा तो रैंडमनेस बढ़ेगी और भी ज्यादा मॉलिक्यूल को एनर्जी मिलेगी, वो इधर उधर जाएँगे, ठीक है ना। तो ऐसे में more randomness leads to more collision, leads to more collision, और जितने ज्यादा कोलोजन होंगे उतना ज्यादा जो है वो हीट ट्रांसफर हमारा बढ़ेगा, ठीक है ना। तो गैसेस के केस में हमें ये मेनली देखने को मिलता है। तो ऑब्वियसली बात है सॉलिड से तो कम रहेगा लेकिन बढ़ेगा तो है ही, ठीक है ना। सॉलिड से तो हमेशा कंडक्टिविटी इसकी कमी होगी गैसेस की, लेकिन ये भी तय है कि बढ़ेगा तो है ही, ठीक है ना, ठीक है ना। क्योंकि इन जनरल हम गैसेस को बैड कंडक्टर ही मान के चलते हैं, ये मत सोचिए आप गैसेस बहुत अच्छे कंडक्टिविटी शो करती हैं, ठीक है ना। तो याद रखिए in general gases are bad conductor. तो वो तो हम इसी में कह रहे हैं कि वो बैड कंडक्टर भी थोड़ा इंप्रूव हो सकता है अगर टेम्परेचर राइज करता है, लेकिन in general gases are bad conductors, ठीक है ना। गैसेस जो है वो बहुत अच्छी कंडक्टिविटी वाली नहीं होती है, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिए gases in general bad conductors होती हैं। तो ऐसे में जैसे हम बात करते हैं, अब यहाँ पे भी आपको कुछ पूछ सकता है, जैसे एयर की पूछ सकता है आपको थर्मल कंडक्टिविटी क्या होती है, तो ये मैंने पहले भी बताई है, कहीं डिस्कस करी होगी वहां भी बताई है। That is it is almost K F air is 0.026 watt per metre kelvin, तो जैसे एयर है हमारा, वो भी एक बैड कंडक्टर है, ठीक है ना, लेकिन अगर कहीं यूज होता है तो उस हिसाब से हम इसको यूज कर सकते हैं। तो हम बैड कंडक्टर इसे हमेशा मेटल्स के कंपेयर में कहते हैं कि मेटल के कंपेयर में कंडक्टिविटी बहुत ज्यादा कम है, लगभग लगभग हमारे इंसुलेटर के तरह ही आ रही है, है ना, ठीक है ना। और वो भी, ये भी याद रखिए, ये भी चेंज होगी, तो ये वैल्यू हम बता रहे हैं तो किसमें बता रहे होंगे, ऑब्वियसली बात है एट रूम टेम्परेचर बता रहे होंगे, ठीक है। याद रखिए जो भी वैल्यू हम बता रहे होंगे बच्चों वो एट रूम टेम्परेचर बता रहे होंगे, क्योंकि किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर में कम ज्यादा करने से कंडक्टिविटी जो है वो इफेक्ट हमारी करती है। समझ आ गई बात, क्लियर है? तो ये बेसिक सी चीजें आपको नोट करनी होंगी जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगी हमारे लिए। क्लियर है? तो एक ग्राफ आपको पेपर में बहुत देखने को मिलता है बच्चों, एक ग्राफ आपको बहुत पेपर में देखने को मिलता है, ये ग्राफ भी मैं आपको बता दूँ, ठीक है ना। जैसे अभी यहाँ पे ये ग्राफ हमारा एक बार कहाँ है, ईएस में दो बार ईएस में पूछा गया है और एक दो बार किसी पीएसयूज में आया है, ठीक है ना। तो ये मैं बताया तो आपको थर्मल कंडक्टिविटी खासकर गैस के लिए बहुत बार ये रिपीट हुआ है और टेम्परेचर के बीच में, इसलिए बता रहा हूँ कि यहाँ पे तीन लाइन आपको खींची हुई आएँगी, ऐसे ऐसे और ऐसे, ठीक है ना। आपसे पूछेगा ये गैस कौन सी है, अरेंजमेंट में लगाओ, ए बी सी अरेंजमेंट में लगाओ, या कोई एक ही पूछ लेगा। तो याद रखिए बच्चों, that is called hydrogen, that is called helium, that is called air, ठीक है ना। टेम्परेचर डिग्री सेल्सियस और केल्विन जो है आपका वही वाट पर मीटर केल्विन, ठीक है। तो ये आपको अलग-अलग गैसेस के हिसाब से अलग-अलग जो नेचर पूछ सकता है, तो ये ग्राफ भी आप याद रख सकते हैं जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए हो जाता है, ठीक है। ठीक है जी, समझ गए नाउ। हाँ, यहाँ पे आप कुछ लिक्विड्स की भी लिख सकते हैं बच्चों। लिक्विड जो होती है वो गैसेस से थोड़ा बेटर कंडक्टिविटी होती है, ऑब्वियसली बात है मॉलिक्यूलर बॉन्डेशन थोड़ी और नजदीक होगी उसमें, तो लिक्विड जो है वो ज्यादा कंडक्टिव होते हैं एज कंपेयर टू गैसेस के, ठीक है। तो जब हम कंडक्शन इन लिक्विड की बात करते हैं तो रीजन तो वही रहेंगे, मतलब मोड ऑफ ट्रांसफर तो कुछ इसी तरह की वजह से ही होगा। ऑब्वियसली बात है मॉलिक्यूलर मूवमेंट कर रहे हैं यहाँ पे, तो मॉलिक्यूलर मोमेंटम ट्रांसफर और कोलोजन जो है वो दोनों चीजें इंपॉर्टेंट है, लेकिन कोलोजन मेनली यहाँ पे कम है, आपका मॉलिक्यूलर मोमेंटम ट्रांसफर ज्यादा है। तो जब हम बात करते हैं गैसेस की, कंडक्शन इन गैस, तो याद रखिएगा gases are better than liquid, sorry liquids are Liquids are better conductive than gases, ठीक है ना। तो गैसेस से ज्यादा बेटर हमारे लिक्विड जो है वो अच्छी कंडक्टिविटी वाले होते हैं। समझ आई बात, सिंपल सी बात। तो यहाँ पे भी आप कुछ नोट कर सकते हैं, जैसे पर मेटल से कंपेयर नहीं है, बस इन्हीं के कंपेयर में है। वाटर का हमारा 0.63 वाट पर मीटर केल्विन होता है, ठीक है ना। तो वाटर जो है हमारा लगभग 0.63 वाट पर मीटर केल्विन होता है, ठीक है। जो जो पेपर में पूछी गई है बच्चों वो वो बता रहा हूँ, ऐसे तो आप जितनी मर्जी देख सकते हैं कहीं पर भी। मरकरी की लिखिएगा, that is zero eight, uh, eight point three four four three, eight point four three, eight point four three watt पर मीटर केल्विन, ये हमारी, हमारी जो है वो मरकरी की होती है। तो ऐसे कुछ याद रखिए, मरकरी भी हमारा क्या है, ज़्यादा इसलिए है क्योंकि मरकरी हमारा एक तरह से मेटल है बट इन लिक्विड स्टेट, ठीक है ना। मरकरी जो है वो एक मेटल है, मेटल इन लिक्विड स्टेट, इसलिए इसकी ज़्यादा है, metal in liquid state at room temperature. Room temperature में मेटल बस ये लिक्विड स्टेट में रहता है ये मेटल, इसलिए इसकी ज़्यादा है, ठीक है ना। इसलिए ये जो है हम डायरेक्टली लिक्विड से कंपेयर नहीं कर सकते, समझ आ रही बात। तो ये कुछ बेटो, ये कुछ हमारी मेन मेन चीज़ें होंगी, ठीक है ना, जिसको हम ध्यान रख सकते हैं। बाकी तो काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो क्वेश्चन हमें कवर करनी पड़ेंगी, ठीक है। जैसे कंपैरिजन हो सकता है किसकी ज़्यादा किसकी कम, तो वहां पे आप सब कुछ नहीं लिख सकते, आप लिख सकते हो तो पॉइंट्स डाल डाल के लिखेगा, ठीक है ना, क्योंकि डिटेल लेक्चर में तो जितना डिस्कस करेंगे और चीज़ें निकलते आएंगी। तो ये जो ऊपर ऊपर की चीज़ें याद रहती हैं, याद रख सकते हो, वो, वो चीज़ें मैंने यहाँ पे लिखी हैं, ठीक है ना। बाकी इसमें ज़रूर आपको कुछ ना कुछ पॉइंट ज़रूर मिलेंगे जब हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो वहाँ पे भी आप कुछ चीज़ें लिख सकते हो। नाउ अब याद रखिए बच्चों, अब आते हैं इसके कैलकुलेटिव पार्ट पे, अब आते हैं इसके कैलकुलेटिव पार्ट पे, ठीक है। ठीक, कैलकुलेटिव पार्ट की जब बात करते हैं तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप हीट ट्रांसफर की कैलकुलेशन कंडक्शन के थ्रू जब करेंगे तो इसको इजी करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसकी एनालॉजी बिठाते हैं किसी इलेक्ट्रिकल सिस्टम के साथ। किस तरह से कि हम ये कहते हैं कि मान लीजिए कोई हीट ट्रांसफर हो रहा है बॉडी में किसी टी वन टेम्परेचर से किसी टी टू टेम्परेचर में, तो ऑब्वियसली बात है टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से ही ये हीट ट्रांसफर हो रहा है एक्स डायरेक्शन में, और इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो एल है, विड्थ जो है, एरिया ऑफ द बॉडी जो है वो ए है। तो हमने क्या बोला था, that is Q is equals to K A D T upon D X, है ना, ये हमने बोला था, ठीक है। और अगर शॉर्ट में बोले तो डी एक्स को मैं पूरी पूरी बॉडी के लिए एल बोल देता हूँ, तो कंप्लीट के लिए T one minus T two के लिए के ए अपॉन एल। तो now this is our temperature difference. तो मैंने T one minus T two लिखा तो मैं साइन लगाने की जरूरत नहीं है, T one minus T two, ये हमारा टेम्परेचर डिफरेंस है। तो नाउ अब ये वो कहता है कि अगर मैं इसे किसी इलेक्ट्रिकल सिस्टम के साथ एनालॉगी देखूँ और मैं इसको थोड़ा इस फॉर्म में लिखूं, that is T one minus T two या टेम्परेचर डिफरेंस अपॉन के ए को नीचे ले जाऊँ, that is L by K A. तो वो कहता है हमें क्या मिलता है देखने को, वो ये मिलता है कि अगर इसी को मैं किसी इलेक्ट्रिकल सिस्टम से देखूँ जहाँ पे आर जो है उसका रेजिस्टेंस हो, ठीक है ना, और वन और टू जो है वो इसके वोल्टेज डिफरेंस हो, तो यहाँ पे वो कहता है कि आई जो करंट फ्लो कर रहा है, आई जैसे यहाँ पे हीट फ्लो कर रहा था, यहाँ करंट फ्लो कर रहा है, तो that I is equals to change in voltage divide by resistance, है ना। तो इससे अगर मैं कंपेयर करूँ आई को क्यू से, वी को टेम्परेचर चेंज से और आर को इससे, तो यहाँ पे हमें समझ में आता है कि this can be the thermal resistance. इसको हम नाम दे देते हैं, जैसे ये इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस था तो इसको हम थर्मल रेजिस्टेंस बोल देते हैं, थर्मल रेजिस्टेंस। तो बच्चों याद रखिएगा ये हमारा जो है कंडक्टन, conduction heat transfer through slab है, ठीक है ना। कोई स्लैब है, स्लैब मतलब कोई फ्लैट जो सरफेस है, तो किसी स्लैब के थ्रू जब हम हीट ट्रांसफर करते हैं जिसकी एल विड्थ होती है, ए एरिया होता है और टी वन से टी टू जो है उस जिसमें हीट ट्रांसफर हो रहा होता है, तो उस स्लैब के लिए हम हीट ट्रांसफर का फॉर्मूला सीधा लिखते हैं। तो याद रखिए अब सभी के लिए हीट ट्रांसफर का फॉर्मूला हम सीधा क्या लिखेंगे, delta T upon thermal resistance, delta T upon thermal resistance. बस आपको याद ये रखना है कि ये थर्मल रेजिस्टेंस क्या क्या होगा। तो किसी स्लैब के लिए ये थर्मल रेजिस्टेंस जो है वो होता है हमारा L upon K A, that is the thermal resistance. बस एल अपॉन के ए आप पुट करेंगे, टेम्परेचर डिफरेंस के नीचे डिवाइड करेंगे और हमारा कैलकुलेशन आ जाएगा। तो आपको सबके लिए ये पूछा जाएगा कि what is the thermal resistance for different different cases, समझ आई बात, डिफरेंट डिफरेंट केसेस। तो अलग अलग केसेस के लिए हमें ये थर्मल रेजिस्टेंस जो है वो पूछ सकता है। तो बस अब आप ये डिफरेंट डिफरेंट केसेस के लिए थर्मल रेजिस्टेंस लिखें, उसके बाद मैं आपको कैलकुलेशन पार्ट में ले चलूंगा। पहले डिफरेंट डिफरेंट केसेस के लिए ये थर्मल रेजिस्टेंस को जरूर लिखें। नाउ तो ऐसे ही मैं आपको पूरा टेबल सा बता देता हूं एक, ताकि आपके लिए याद रखना आसान हो जाए।
तो हमारे पास जनरली बच्चों तीन केसेस हैं, तीन केसेस हैं हमारे पास, दैट इज हमारे कोर्स वर्क में। एक केस है फ्लैट स्लैब का, दूसरा केस है हॉलो सिलेंडर का, तीसरा केस है हॉलो स्फीयर का, ठीक है, तीसरा केस है हॉलो स्फीयर का। नाउ हॉलो फ्लैट स्लैब का केस है तो याद रखिए सबके लिए थर्मल रेजिस्टेंस आपको याद रखना है। थर्मल रेजिस्टेंस क्या क्या होगा, तो अगर हम बात करते हैं फ्लैट, किसकी, फ्लैट स्लैब की, तो फ्लैट स्लैब की जब हम बात करते हैं तो थर्मल रेजिस्टेंस हमारा क्या है, एल अपॉन के ए, जिसमें एल जो है वो विड्थ है, ठीक है, के जो है थर्मल कंडक्टिविटी है मटेरियल की, जो भी मटेरियल होगा हमारा उसकी थर्मल कंडक्टिविटी है, ए जो है हमारा वो एरिया ऑफ द एक्सपोजर है, ठीक है, समझ आई बात। हॉलो सिलेंडर की जब हम बात करते हैं तो यही हॉलो सिलेंडर जो है इसका थर्मल रेजिस्टेंस होता है L N R two upon R one. अब ये आर टू आर वन भी याद रखिएगा बच्चों, ये इनर और आउटर रेडियस है, ठीक है ना, R two upon R one भी जो है वो इनर और आउटर रेडियस है, अपॉन टू पाई के एल, टू पाई के एल। तो यहाँ पे मैं हल्का सा फिगर दिखा देता हूँ, क्योंकि इसका तो चलो आपने देख लिया, इसका मैं बता देता हूँ, कुछ इस तरह से होगा, ठीक है ना, जिसमें एल जो है हमारा सिलेंडर की लेंथ होगी इस बारी, ठीक है, जो हमारा है आर वन आर टू, वो आर वन हमारा आउटर रेडियस और आर टू हमारा इनर रेडियस होगा, ठीक है ना, दैट इज आर वन और आर टू। तो जनरली हम लोग जो यूज करते हैं वैल्यू, ठीक है ना, वो उसी वैल्यू पे चलें आर वन आर टू। तो मैं आर वन को मेरे को छोटा लेना पड़ेगा, देख लो ये आर वन आर टू सेम ही रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा ना, नहीं तो फिर फॉर्मूला याद रखना में उल्टा होता है, R one upon R two लिखेंगे तो अजीब लगेगा। तो R two upon R one लिख रहा हूँ तो बड़ी वैल्यू क्या ही जाएगी, आर वन अंदर वाली वैल्यू इनर रेडियस और आर टू आउटर रेडियस, ठीक है, R one inner outer, outer inner, ठीक है, बाकी L is the length of the cylinder, ठीक है। तो कोई टी वन टेम्परेचर अंदर का है बॉडी के और टी टू टेम्परेचर जो है वो बाहर का है बॉडी के, ठीक है, तो वो T one minus T two same रहेगा, ठीक है। तो that is your thermal resistance. Now अब आपको हॉलो स्फीयर बोलता है, यही चीज हॉलो स्फीयर में बोलता है, तो स्फीयर में भी सेम डायग्राम उस तरह का बना लें आप। ये स्फीयर है, ये इसका इनर है, इनर अंदर रेडियस आर वन और बाहर का रेडियस आर टू, टेम्परेचर अंदर का टी वन और बाहर का टेम्परेचर टी टू, दिखाई दे रहा है नीचे तक, कट तो नहीं गया, ठीक है, दिख रहा है, समझने लायक दिख रहा है, ठीक है ना। तो अब हम इसकी बात करें ठीक है, तो हम क्या बोलेंगे, that is thermal resistance is equals to, ठीक है, अब देखिए यहाँ पे भी are to तो ऑब्वियसली बात है बड़ा है ना, बड़ा वाला जैसे वहाँ R two upon R one उल्टा अपने बड़ा वाला ऊपर अपॉन इनर वाला छोटा वाला नीचे लिखा है, तो सेम यहाँ पे भी याद रखिएगा बड़ा वाला माइनस छोटा वाला, तो that is four R two minus R one. तो आप लिखोगे R two minus R one upon four pi K R one R two. तो ये याद रखिए बच्चों, ये तीनों हैं थर्मल रेजिस्टेंस हमारे <clears throat> तीनों केस के। तो यही तीन केस आपके कोर्स वर्क में रहते हैं, आपको ये तीनों के थर्मल रेजिस्टेंस जो है वो बहुत अच्छे से याद होने चाहिए, क्योंकि उसके बाद हमने और कुछ नहीं करना है, उसके बाद हमने हीट ट्रांसफर लिखना है। तो that is delta T upon, मतलब T one minus T two upon T two upon R T H put कर देना है बस, ठीक है ना। जो भी इनका T one minus T two आएगा और उसके नीचे आर टी एच पुट कर देना है, ठीक है। तो अब मैं तीनों के लिए लिख लेता हूं, तो क्या होगा, that is T one minus T two upon L K A, K A को ऊपर ले गया बस मैं, है ना। तो यहाँ पे भी सेम ऐसे ही क्या लिखूंगा मैं, टू पाई के एल ऊपर चले जाएगा, तो it will become two pi K L L N R two upon R one upon, sorry, two pi K L L N T one minus T two upon L N R two by R one. तो ये हो जाएगा हीट ट्रांसफर का formula for a hollow cylinder through conduction, ठीक है ना, conductive heat transfer through hollow cylinder. ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका that is four pi K R one R two T one minus T two, T one minus T two upon R two minus R one. Same ये भी हो जाएगा। तो ये हैं हमारे बच्चों तीनों टाइप के मोड ऑफ हीट ट्रांसफर्स, चाहे हम यहाँ पे स्लैब की बात करें, सिलेंडर की बात करें या स्फीयर की बात करें। तो ये मेनली आपको ध्यान रखना है न्यूमेरिकल या फॉर्मूला, खासकर हमारे जो छोटे पेपर होते हैं SSC-JE जैसे, वहाँ न्यूमेरिकल नहीं आ सकता क्योंकि न्यूमेरिकल कैलकुलेशन थोड़ी सी टफ हो जाती है इसकी, ठीक है ना। लेकिन आपको फॉर्मूले जरूर पूछ सकता है, खासकर ये नहीं तो ये थर्मल थर्मल रेजिस्टेंस जरूर पूछ सकता है, ठीक है ना। यहाँ पे भी याद रखिएगा are to जो है मेरा आउटर और ये मेरा इनर है, बस ये समझ लीजिए पॉजिटिव रखना है आपको वैल्यू को, तो हमेशा बड़े से छोटा ही डिवाइड करें या बड़े से छोटा ही माइनस करें, ठीक है। समझ आ गई इतनी बात, इतनी बात में किसी को कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। तो ये तो बेसिक फॉर्मूले हैं जो याद ही रखने बच्चों, ठीक है। डिटेल लेक्चर में इनके डेरिवेशन वगैरह भी कराए हैं, लेकिन जरूरत नहीं है फिलहाल डेरिवेशन की। हाँ, सब्जेक्टिव जब करोगे तब थोड़ी सी जरूरत है कि आपको पता हो एटलीस्ट ये कहाँ से आ रहा है, ठीक है। तो ये बेसिक सी बात आप समझे। अब हम कैलकुलेशन पे आते हैं। तो मतलब अब सिर्फ इतना ध्यान रखिए बच्चों कि कभी भी हमें कहीं पर भी हमारा हीट ट्रांसफर इस तरह की बॉडी के थ्रू हो रहा है तो बस आपको उस हीट ट्रांसफर का फॉर्मूला ये रखना है, ठीक है ना। फॉर्मूला शुड बी दिस, तो फॉर्मूला ये रखना है। बाकी, बाकी जैसे कि हम बात करें नाउ अब आपको थोड़ा सा कुछ चीजें मैं और बताता हूँ जिससे कि आप जो है इसकी कैलकुलेशन को भी समझ पाएँगे। नाउ सर लिख दो इन पर, क्या क्या लिख दूँ, चलो नाउ अब देखिए, अब आपको सिंपली कहीं पर भी कैलकुलेशन पूछता है बच्चों तो वो बेसिक सी चीज ध्यान रखिए कि हमारे पास यहाँ पे ये फ्लैट स्लैब वाला केस आए या कोई भी केस आए, आपको एक बेसिक सा कन्वेक्शन पहले मैं बता दूँ, उसके बाद इनकी बात करेंगे, ठीक है। अब एक थोड़ा सा यहाँ पे कन्वेक्शन समझ लीजिए, कन्वेक्शन क्या है, क्यों? क्योंकि जहाँ पे कंडक्शन होता है वहाँ पे बॉडी जो है वो आउटर एनवायरनमेंट के साथ जब भी आती है, ठीक है ना, आउटर एनवायरनमेंट के साथ जब भी आती है तो ऐसे में कहीं ना कहीं कन्वेक्शन का भी जो रोल है वो यहाँ पे होता है। समझ आए बात? नाउ, नाउ तो यहाँ पे याद रखिए कन्वेक्शन की जब हम बात करते हैं तो कन्वेक्शन में हम लगाते हैं बच्चों न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग, ठीक है। दो लॉ हो गए, एक में लॉ मैंने बताया था कंडक्शन के लिए, that is Fourier law of heat conduction, यह है न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग। तो ये याद रखिएगा क्योंकि इसका हमें बहुत यूज है। न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग के अकॉर्डिंग वो कहता है कि जो भी हमारा कन्वेक्शन के थ्रू हीट ट्रांसफर होता है, that heat transfer will be directly proportional to the area of the exposure, है ना। हमने क्या बोला, जिस भी एरिया से फ्लूइड हीट लेके जाएगा तो वो एरिया कितना है पहले वो एरिया ऑफ द एक्सपोजर पे डिपेंड करेगा, और दूसरा डिपेंड करेगा आपके टेम्परेचर डिफरेंस पे, कि जो भी फ्लूइड आ रहा है उसका टेम्परेचर कॉन्टैक्ट में और जो भी सरफेस है उसका टेम्परेचर कॉन्टैक्ट में, वो क्या है, that is that difference is जो भी हमारे पास वो डिफरेंस है। तो अब वो डिफरेंस में हमारा सरफेस का हाई भी हो सकता है और फ्लूइड का हाई भी हो सकता है, तो दोनों में से टी वन बड़ा है टी टू बड़ा है, वो डिपेंड करेगा, उसके हिसाब से आप माइनस करेंगे। टी वन बड़ा है तो T one minus T two, T two बड़ा है तो टी टू माइनस टी वन, ठीक है। तो याद रखिए इसको हम जब बैलेंस करते हैं तो there is a huge property which role play in that is H A delta T. तो एच इज कॉल्ड, अब ये एच ही है बच्चों दुनिया जहाँ की सारी चीज, H is called heat transfer coefficient. अब यहाँ पे जो कन्वेक्शन के थ्रू हीट ट्रांसफर हो रहा है, अब देखिए कन्वेक्शन कितना आसान नजर आता है कि कुछ भी नहीं है कन्वेक्शन में, तो बहुत ही आसान है, लेकिन याद रखिए कन्वेक्शन में सब कुछ होता है वो इस एच की वजह से है। मतलब हम कहें कि अच्छा कन्वेक्शन कैसे हो सकता है, तो आप लोग बोलोगे कि अच्छा कन्वेक्शन सर हो सकता है, ठीक है ना। आप लोग बोलोगे कि अच्छा कन्वेक्शन हो सकता है जब क्या हो, आप कहेंगे कि फ्लूइड की स्पीड तेज हो। अच्छा कन्वेक्शन हो सकता है आप बोलो कि फ्लूइड की कंडक्टिविटी अच्छी हो। अब अच्छा कन्वेक्शन हो सकता है आप बोलो कि बॉडी के सरफेस से फ्लूइड कैरी ज़्यादा से ज़्यादा करके जा रहा हो। तो यहाँ पे एक नहीं हजारों फैक्टर ऐसे हैं, आप विस्कोसिटी कह सकते हो, वेलोसिटी कह सकते हो, ठीक है ना, उसका टेम्परेचर, उसका प्रेशर, बहुत सारे ऐसे फैक्टर हैं, फ्लूइड की प्रॉपर्टीज हैं जो कहीं ना कहीं एच पे इफेक्ट डालती हैं, सरफेस प्रॉपर्टी, फ्लूइड प्रॉपर्टी, ठीक है ना। तो इसीलिए यहाँ पे कन्वेक्शन जो है वो पढ़ना इसीलिए थोड़ा लेंदी और बड़ा हो जाता है, क्योंकि कन्वेक्शन जो है वो इस एच पे डिपेंड करता है और एच जो है वो हजारों कई सारी वैल्यूज हैं जिन पे डिपेंड करता है, ठीक है ना। तो H depends on various properties, fluid property, surface property, phenomenas, फिर आपके इफेक्ट्स, उन सब में हमारा एच डिपेंड करता है, ठीक है। तो सबसे सिंपल वे में समझें, सिंपल वे में समझें तो दैट इज हमारा सिर्फ हीट ट्रांसफर कोफिशिएंट, ठीक है। तो यहाँ पे अभी हम इसके बारे में डिटेल में तो नहीं जा रहे हैं कहीं से भी, लेकिन इतना समझ रहे हैं कि H is our heat transfer coefficient, जो कि हमें फ्लूइड का वो देगा, फ्लूइड के साथ क्या चल रहा है वहां पे हीट ट्रांसफर कोफिशिएंट वो, वो हमें जरूर देगा। नाउ अब देखो, तो यहाँ पे इसको भी मैं अगर थर्मल रेजिस्टेंस की फॉर्म में लिखूं तो डेल्टा टी को ऊपर रहने दूं और नीचे किसको ले जाऊंगा, एच ए को नीचे ले जाऊंगा, तो we will write one upon H A. तो याद रखिए कन्वेक्शन के थ्रू अगर हीट ट्रांसफर होता है तो we have a thermal resistance is called one upon H A. तो यहाँ पे हमारा थर्मल रेजिस्टेंस जो है वो कन्वेक्शन वाला वो कहलाता है वन अपॉन एच ए। तो that is called convective thermal resistance, that is called convective thermal resistance. इसको हम कन्वेक्टिव थर्मल रेजिस्टेंस बोलते हैं। नाउ अब कन्वेक्टिव थर्मल रेजिस्टेंस और कंडक्टिव थर्मल रेजिस्टेंस दोनों आपको पता है, तो अब मैं यहाँ पे इसके एग्जांपल लेता हूं और उसको कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं किस तरह से कैलकुलेशन की जाती है। आइए नाउ, तो जनरली हमारे पास क्वेश्चन बच्चों कुछ इस तरह के ही आते हैं जिसमें कंडक्शन और कन्वेक्शन जो है दोनों के होने के चांसेस हो, कंडक्शन एंड कन्वेक्शन। तो आपको कैलकुलेशन किस तरह करनी है देखिए, मान लीजिए वो कहता है कोई स्लैब है जिसकी लेंथ एल है, एरिया ऑफ एक्सपोजर जो है वो ए है, ठीक है। अब इस स्लैब के यहाँ पे टेम्परेचर है कुछ टी वन और यहाँ पे इसके जो है वो कोई हॉट गैस प्रेजेंट है, इसके यहाँ पे कोई हॉट गैस प्रेजेंट है और ये हॉट गैस जो है उसका मान लीजिए अपना टेम्परेचर कोई है टी ए, ठीक है। तो ये हॉट गैस का अपना टेम्परेचर टी ए है और इसका जो हीट ट्रांसफर, अब फ्लूइड इस मेटल के कांटेक्ट में है तो फ्लूइड जो है इस मेटल को हीट अप करेगा क्योंकि उससे हाई टेम्परेचर है, ठीक है। टी ए जो है वो टी वन से बड़ा है, ठीक है, ये सब कंडीशंस वो देता है। तो इसलिए यहाँ पे जो हीट ट्रांसफर कोफिशिएंट है वो इस फ्लूइड का एच वन है, इस फ्लूइड का इस सरफेस के साथ हीट ट्रांसफर कोफिशिएंट एच वन है, ठीक है। अब ये बॉडी है जिसकी थर्मल कंडक्टिविटी मान लीजिए के है, ये हीट ट्रांसफर इन दोनों के बीच में हुआ किसी टी टू पॉइंट तक, अब टी टू पॉइंट के बाद यहाँ पे हमारे एनवायरमेंटल कंडीशंस हैं, यहाँ पे हमारा कोल्ड फ्लूइड है मान लीजिए कोई, या एयर है, ठीक है, हम कोल्ड फ्लूइड बोल लें या फिर हम एयर बोल लें या फिर हम एटमॉस्फेरिक एयर बोल लें या जो भी, तो मतलब एयर भी तो एक फ्लूइड ही है ना, तो कोई ना कोई फ्लूइड जो है, ठीक है, यहाँ पे कोई ना कोई जो है वो फ्लूइड है हमारे पास, तो उसकी थर्मल कंडक्टिविटी हमारी मान लीजिए एच टू है, तो ये मान लीजिए कोई कोल्ड फ्लूइड मान लेते हैं यहाँ पे जिसका टेम्परेचर कुछ टीबी है, इसका टी ए बोल दिया मैंने, इसको टीबी बोल दिया। नाउ अब ये मैंने टोटल कंडीशन दे दी बच्चों। तो अब आप यहाँ देख सकते हैं, अब आप यहाँ देख सकते हैं कि जब भी हीट ट्रांसफर होगा क्या होगा, सबसे पहले कन्वेक्शन के थ्रू हीट ट्रांसफर होगा, सबसे पहले कन्वेक्शन के थ्रू हीट ट्रांसफर होगा, उसके बाद कंडक्शन के थ्रू हीट ट्रांसफर होगा, और उसके बाद जो है फिर वापस कन्वेक्शन के थ्रू इस एनवायरनमेंट में हीट ट्रांसफर होगा। कभी-कभी हो सकता है क्वेश्चन में आपको, मैं तो पूरा लेके बता रहा हूँ ना, क्वेश्चन में हो सकता है कभी-कभी एक साइड का फ्लूइड दे, कभी-कभी दूसरी साइड का फ्लूइड ना दे, ठीक है ना, कभी एक ही साइड का फ्लूइड दे, कभी दोनों ही ना दे तो सिर्फ कंडक्शन का फॉर्मूला लगेगा। लेकिन अगर ऐसा है तो अब देखिए, अब इसमें हम थर्मल रेजिस्टेंस के फंडे लगाएँ, थर्मल रेजिस्टेंस के फंडे लगाएँ तो साफ समझ में आता है कि मान लीजिए यहाँ पे कोई टेम्परेचर है T A, T A, T A temperature से स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले कन्वेक्शन हुआ, तो कन्वेक्शन की वजह से थोड़ा सा और मैं यहाँ पे व्यू दिखाता हूँ आपको, एग्जैक्ट तो आ रहा है खैर, ठीक है, क्योंकि यही समझना बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है, यही सब इसकी कैलकुलेशंस होती हैं। तो यहाँ पे समझ लीजिए कोई टी ए टेम्परेचर है और इस टी ए टेम्परेचर में पहले कन्वेक्शन के थ्रू हीट ट्रांसफर हुआ तो मैंने एक कन्वेक्टिव रेजिस्टेंस लगा दिया। अब यहाँ पे टेम्परेचर जो है वो टी वन है, यहाँ पे हीट ट्रांसफर हुआ कंडक्शन के थ्रू तो एक कंडक्शन रेजिस्टेंस लगा दिया। अब यहाँ पे टेम्परेचर जो है आपका वो टी टू है, उसके बाद फिर कन्वेक्टिव हीट ट्रांसफर हुआ तो हमने कन्वेक्टिव रेजिस्टेंस लगा दिया, और उसके बाद टेम्परेचर जो है वो टी बी है, ठीक है। अब आप देख सकते हैं, देखो अब यहाँ पे हम कह सकते हैं कि हमारा यहाँ हो रहा है बच्चों R convection, R convection convective resistance, यहाँ पे हो रहा है आर कंडक्शन कंडक्टिव रेजिस्टेंस, और यहाँ पे हो रहा है फिर वापस आर कन्वेक्शन, ठीक है, कन्वेक्टिव रेजिस्टेंस। अब सबकी वैल्यूज देखो आपको पता होती है, क्या आर कन्वेक्टिव रेजिस्टेंस क्या होता है, वन अपॉन एच ए, ठीक है। कंडक्टिव रेजिस्टेंस क्या होता है, एल अपॉन के ए, समझ रहे ना। अब अगर मैं बीच में स्लैब की जगह पे, ये मैंने कोई स्लैब लिया है, अगर इस स्लैब की जगह पे मैं कोई सिलेंडर लेता तो फिर सिलेंडर का थर्मल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला आता, ठीक है ना, तब यहाँ पे सिलेंडर का थर्मल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला आता, L N R two upon R one upon two, है ना, टू पाई के आर वन, समझ रहे ना, टू पाई के एल। तो थर्म-, यहाँ पे सिलेंडर का आता। अगर ये कोई स्फीयर होता तो स्फीयर के बाहर से कन्वेक्शन होता, फिर स्फीयर के अंदर का थर्मल रेजिस्टेंस लिखते तो स्फीयर का आता, R two minus R one upon four pi K R one R two, है ना, समझ रहे।
स्लैब है तो स्लैब का आया। वापिस ये क्या है, वन अपॉन एच ए, बस ये एच वन ए है तो ये एच टू ए है, सिंपल। तो देख रहे हो आप, तो इस तरह से पूरी एनालॉजी बन जाती है। तो नाउ अब यहाँ पे जब हम इसका रेजिस्टेंस कैलकुलेट करते हैं तो इसको बोलते हैं हम overall heat transfer, overall thermal resistance. तो इनका ओवरऑल थर्मल रेजिस्टेंस क्या होगा बच्चों, तो उसको हम बोल देते हैं वन अपॉन यू। तो one upon U is equal to one upon H A plus H one A plus L upon K A plus one upon H two A. तो यहाँ से कैलकुलेट होके हम लोग क्या करते हैं, यू निकाल लेते हैं। यहाँ से कैलकुलेट करके हम लोग यू निकाल लेते हैं, that is called overall heat transfer coefficient, that is called overall heat transfer coefficient या ओवरऑल थर्मल रेजिस्टेंस। तो बस उसके बाद Q is equal to U A delta T से हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है। अब ए आपकी मर्जी है, वो आप यहाँ पे लो या ना लो साथ में, ठीक है ना, वो आपकी मर्जी है, वो आप लो या ना लो साथ में, ठीक है ना, डिपेंड करता है हमें दिया है कि नहीं दिया है। तो बस ये यू निकालेंगे बच्चों और हम लोग कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। समझ आ रही है बात? तो इस तरह की कैलकुलेशन हम लोग सिंपली करते हैं, ठीक है ना। तो आप सीधा ऐसे बोलें या फिर आप ऐसे बोले, बात एक ही है। आप ऐसे निकाले टोटल, टोटल थर्मल रेजिस्टेंस ऐसे ऐड करके निकालें, या फिर यू निकाल के आप क्यू में पुट करें, आप सीधा ऐसे भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मतलब आप ऐसा भी कर सकते हैं, बात एक ही है, ठीक है ना। बस यहाँ पे तो सोचो मैं वन अपॉन यू रखूँगा निकाल के, तो फिर यू ऊपर चले जाएगा, तो यू ऊपर चले जाएगा तो क्यू यू डेल्टा टी हो जाएगा, इस तरह से, ठीक है। और एरिया सेम है, एरिया सेम है तो we will write A automatically वहाँ पे हट जाएगा, ठीक है ना। तो अगर एरिया सेम है तो कॉमन आ सकता है एरिया, ठीक है, वो तो क्वेश्चन टू क्वेश्चन डिपेंड करे। इतनी बात समझ में आई? हाँ जी Rohit Kumar ji, high level, high level करें सीधा क्वेश्चन। भाई आपकी तैयारी अच्छी होगी, हम लोगों की तैयारी अच्छे से नहीं है अभी, हम लोग अभी बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है ना, हम लोग अभी हाई लेवल लायक नहीं है भाई, ठीक है। नीचे से ही चल के ऊपर पहुँचा जा सकता है, ऊपर से नीचे ही आओगे ना, समझ आ रही बात, क्लियर है? इतनी बात समझ में आ गई सबके, ठीक है। तो ये रिवीजन चल रहा है बच्चों, रिवीजन हाई लेवल का नहीं हो सकता ना, रिवीजन तो बेसिक चीजों का ही हो सकता है, क्लियर है। तो ये बच्चों मेन कंसेप्ट हमारा रहता है। अब यहाँ पे सिलेंडर, स्फीयर, जो भी चीज आएगी, you just have to put the formula for resistance. आपको सिर्फ और सिर्फ रेजिस्टेंस का फॉर्मूला जो है वो पुट करना है। सर रेजिस्टेंस कैसे लिया, टोटल रेजिस्टेंस मतलब समझे नहीं, मैं कोई एग्जांपल देके बताऊं आपको। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल को छोटा एग्जाम्पल हो तो मैं बता देता हूं आपको। छोटा एग्जाम्पल कोई यहाँ पे, हम्म, छोटा एग्जांपल तो इस टाइम यहाँ पे नहीं है मेरा, मैं ऐसे ही बता देता हूँ बच्चों, देखो कोई मुश्किल काम नहीं है। मैंने बोला ना आप यू ना भी यूज करो, आप डायरेक्ट थर्मल रेजिस्टेंस यूज करके भी कर सकते हो। तो देखो ना सिंपली आपने कुछ नहीं करना, या तो आप ऐसे यूज करोगे या Q is equal to U निकाल के, U निकाल के यहाँ से Q is equal to U A delta T put करोगे, ऐसा पुट करोगे। तो याद रखिए U हमारा जो है वो सिर्फ हमने एक ओवरऑल नाम दिया है जिसमें कंडक्शन कन्वेक्शन टोटल आ जाए रेजिस्टेंस। आप U ना बोल के आप टोटल थर्मल रेजिस्टेंस डायरेक्ट कैलकुलेट करो इनको ऐड करके, तो भी बात सेम ही है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। बस उसको आप नीचे ड्राइव में लिख देना, इसको निकालोगे U तो ये U निकाल रहे हो तो पहले ही पलट चुका है तो आप ऊपर लिख दोगे, बस यही तो फर्क है और कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पे कोई अंतर नहीं है, कहने का मतलब यह है यहाँ पे कोई खास अंतर नहीं है। आपको टोटल लिखना है या वन अपॉन यू करके निकालना है, आप जैसे मर्जी निकाल सकते हो, ठीक है। वो किसी का भी केस है, जैसे कल के दिन पे हम कोई सिलेंडर केस ले रहे हैं, कंपोजिट सिलेंडर ले रहे हैं, ठीक है, कोई कंपोजिट सिलेंडर है मान लीजिए इस तरह से, ये कोई अलग-अलग मटेरियल है, वन मटेरियल है, टू मटेरियल है, और बाहर कन्वेक्शन भी है, कोई फ्लूइड भी है। तो ऐसे में क्या करेंगे, ऐसे में एक तो होगा कन्वेक्टिव रेजिस्टेंस, एक आएगा हमारा मटेरियल वन का कंडक्शन, ठीक है, एक आएगा हमारा मटेरियल टू का कंडक्शन, ऐसे आएगा ना। और अंदर भी मान लीजिए कोई फ्लूइड प्रेजेंट है, अंदर भी कन्वेक्शन रहा है, तो एक आएगा अंदर वाला फ्लूइड, तो बाहर वाले फ्लूइड के लिए होगा one upon H one A मानो, अंदर वाले फ्लूइड के one upon H two A मानो, ठीक है। इधर वाला जो है हमारा वो एल अपॉन सिलेंडर का फॉर्मूला आएगा। अब सिलेंडर का हमारा जो भी होगा फॉर्मूला क्या है, थर्मल रेजिस्टेंस ऑफ सिलेंडर है, तो ना, थर्मल रेजिस्टेंस ऑफ सिलेंडर है, तो थर्मल रेजिस्टेंस सिलेंडर का क्या होगा, पहले वाला सिलेंडर और दूसरा वाला सिलेंडर, तो पहले इससे और इसके बीच में हीट ट्रांसफर लेंगे, तो इसका रेडियस और आउटर रेडियस बाहर वाले का, इसके हिसाब से थर्मल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला लिखोगे, ठीक है ना, समझ आ रही बात। L N R two upon R one होता है ना, तो मान लीजिए मैं इस वाले को बोल देता हूँ, सबसे बाहर वाले को मैं बोल देता हूँ दैट इज आर वन, और अंदर वाले को बोल देता हूँ आर टू, ठीक है, या चलो R two and R one, ठीक है, और इसके अंदर वाले का भी दैट इज आर थ्री। तो क्या होगा, पहले R two upon R one, ठीक है, टू पाई के एल, ठीक, फिर दूसरे वाले का क्या होगा, आर थ्री और are to के बीच में हीट ट्रांसफर आर वन के बीच में, तो दैट इज यहाँ पे लिखा हमने एल एन आर थ्री बड़ा कौन सा है, R two, R two R one upon, upon R three, two pi K L, simple. तो ये याद रखना है बच्चों, के वन और के टू भी अलग-अलग हो सकता है, तो ये याद रखना है, फॉर्मूले थर्मल रेजिस्टेंस के वही रखने हैं, अब चाहे वो कोई भी केस हो। ये मैंने बताया आपको कंपोजिट सिलेंडर के लिए, अगर कंपोजिट सिलेंडर है तो जस्ट इस सिलेंडर से पहले वाली लेयर में कितना हुआ, उस सिलेंडर से बाहर वाली लेयर में कितना हुआ, और उस सिलेंडर से बाहर कन्वेक्शन कितना हुआ। तो बस यही आपको थर्मल रेजिस्टेंस लगाते जाना है। तो फॉर्मूले में बस आर वन आर टू याद रखिए। तो जो पहला लेंगे, पहला वाला सिलेंडर लेंगे, उस पहले वाले सिलेंडर में आर वन आर टू क्या है उसके हिसाब से फॉर्मूला लिखा। दूसरे वाले सिलेंडर में फिर आर टू वाला अंदर हो गया और आर थ्री वाला बाहर हो गया, वहाँ तक लिखा। बस इस तरह ही तो है। समझ आ गई बात, क्लियर है? बस ये बेसिक सी चीजें ध्यान रखनी है बच्चों, बाकी तो कैलकुलेशन पार्ट इतना सारा है कि आप जितना करें कम है। समझ आई बात, बताइए, ठीक है ना? कोई कंफ्यूजन है तो जरूर बताइएगा, कोई दिक्कत नहीं है भाई। रिवीजन में तो आप फॉर्मूले फॉर्मूले ही चल सकते हो ना, सारे क्वेश्चन तो यहाँ पे सॉल्व नहीं कर सकते, ठीक। तो देखिए, तो इस तरह से मैंने आपको बताया बच्चों कैसे कंडक्शन और कन्वेक्शन को कंबाइन करके हम कैसे ओवरऑल जो है रिजल्ट्स यहाँ पे निकालते हैं किसी भी केस में। तो हमारे पास जो भी केस है, चाहे वो कंपोजिट सिलेंडर के हैं, स्लैब के हैं, सेम इसी तरह से सारे करने हैं, सेम इसी तरह से। नाउ अब आ जाते हैं हम बच्चों हमारे आगे कंसेप्ट में, that is called critical radius of insulation. Critical radius of insulation, that is very important formula, important concept है यहाँ पे, ठीक है ना। नाउ अब देखिए बच्चों क्या होता है क्रिटिकल रेडियस ऑफ इंसुलेशन हमारा, कि किसी भी, किसी भी हम बॉडी की बात करें, एक सेकंड जरा पानी पी लें, गला सूख गया है। सर सोडियम की कंडक्टिविटी, भैया मुझे तो इतने ऐसे मेटल याद नहीं है कि सोडियम की कितनी ज़्यादा होती है कंडक्टिविटी, आपने कहीं देखा है तो वहाँ से कर सकते हैं आप, मुझे नहीं कहीं देखने को मिला अभी तक, ठीक है ना। ऐसे तो हम कोई भी डिस्कस कर सकते हैं बच्चों, लेकिन आपको कहीं भी मिलता है तो डेटा नोट रखो। मुझे तो कहीं सोडियम और मरकरी का ऐसा कंपैरिजन की कहीं ज़रूरत पड़ी नहीं है, तो अगर कहीं आपको मिलता है तो नोट करके रखो। ये तो डेटा है बच्चों, जितना खंगालोगे जितना निकालोगे मिलता ही जाएगा, उतना नोट करते जाओ, कोई समस्या नहीं है, ठीक है ना। These all are data. हाँ हाँ हीट एक्सचेंजर भी लेंगे, क्यों घबरा रहे हो, हीट एक्सचेंजर ही लेंगे, कल लेंगे हीट एक्सचेंजर हम लोग। आज क्या डे, डे है, थर्सडे है ना, हाँ तो कल लेंगे। नाउ, नाउ क्या बोल रहा था मैं, critical radius of insulation. Now अब क्रिटिकल रेडियस ऑफ इंसुलेशन समझो बच्चों, हमने क्या बोला, ये कंसेप्ट है अपने आप में, तो कोशिश करूँगा आपको कंसेप्ट शॉर्ट में समझाने का, ठीक है। क्रिटिकल रेडियस ऑफ इंसुलेशन की जब हम बात करते हैं तो याद रखिए इंसुलेशन हम किसी चीज में निकाल लगाते हैं to, to reduce हीट ट्रांसफर रेट है ना, heat transfer rate, heat transfer rate को रिड्यूस करने के लिए, ठीक है। नाउ अब ध्यान से समझो, ये मान लीजिए मेरा कोई सिलेंडर है। सिलेंडर इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि जनरली हम जैसे किसी वायर को इंसुलेट करते हैं तो समझ लीजिए कोई वायर है, उस वायर में जो है वो इंसुलेशन मैंने चढ़ाना है, ठीक है। ये मेरी कोई वायर है, ये मेरी कोई वायर है, वायर का कुछ रेडियस ले लेते हैं आर वन और आउटर रेडियस ले लेते हैं आर टू, ठीक है। अब ये वायर है जिसकी लेंथ होगी पर्टिकुलरली कोई। अब इस वायर के ऊपर मैंने एक इंसुलेशन शीट चढ़ानी शुरू करी, ठीक है, इंसुलेशन शीट चढ़ानी शुरू करी। तो इसके ऊपर मैंने एक इंसुलेशन शीट चढ़ाई कुछ इस तरह से, कुछ इस तरह से, ठीक है। अब मान लीजिए ये इंसुलेशन शीट हमने लगाई, तो इस इंसुलेशन शीट के, इस इंसुलेशन शीट का कोई भी थर्मल कंडक्टिविटी जो है वो के है, ठीक है। ये किसकी है? इंसुलेशन की, याद रखिए ये सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होता है, इंसुलेशन की शीट है। अब यहाँ से यहाँ हीट ट्रांसफर कितना हो रहा है बच्चों, इससे अभी फिलहाल हम बात करें। अब यहाँ से यहाँ हीट ट्रांसफर हो रहा है आगे, और बाहर कोई फ्लूइड होगा, जो भी फ्लूइड प्रेजेंट होगा बाहर, है ना, बाहर कोई ना कोई फ्लूइड हमारा जो है प्रेजेंट होगा। तो अगर यहाँ की भी मैं एनालॉगी बनाऊँ, यहाँ की भी मैं एनालॉगी बनाऊँ, तो क्या एनालॉगी बनेगी बच्चों, क्या एनालॉगी यहाँ पे हमारी बनेगी? दैट इज आपको क्या देखने को मिलेगा, आपको ये देखने को मिलेगा कि सिलेंडर है जिसका कंडक्शन है, तो एक थर्मल रेजिस्टेंस मान लीजिए इसका इनर रेडियस, इनर टेम्परेचर है टी आई, इनिशियल टेम्परेचर, अंदर का टेम्परेचर, इनसाइड टेम्परेचर है टी आई, दिख रहा है ना यहाँ पे सबको, इनसाइड टेम्परेचर है टी आई। तो यहाँ पे एनालॉगी क्या देखने को मिलेगी कि टी आई टेम्परेचर से जो है वो हीट ट्रांसफर स्टार्ट हुआ, तो सबसे पहले कंडक्शन हीट ट्रांसफर हुआ अंदर, है ना, क्या हुआ अंदर, कंडक्शन हुआ, किसमें, इस वायर की वॉल के थ्रू, इस वायर की वॉल के थ्रू। तो मान लीजिए इसको मैं के बोल देता हूं, ठीक है, थर्मल कंडक्टिविटी, उसको के इंसुलेशन बोल रहा हूं, ठीक है, ठीक है, दैट इज कॉल्ड के। तो ये मैंने के बोल दिया मान लो इसके अंदर की बॉडी की, तो इसका अंदर सिलेंड्रिकल है तो थर्मल रेजिस्टेंस क्या होगा, L N R two R two upon R one two pi K L, ठीक है, एल मान लीजिए इसकी वायर की लेंथ है, एल ले लेते हैं इसकी लेंथ, ठीक है, सिंपल ये होगा, कोई दिक्कत नहीं इसमें, कोई कंफ्यूजन नहीं, ठीक है ना।
नाउ कहां तक पहुंचे बच्चों? टी आई से हम कोई इस टेम्परेचर तक पहुंचे, मिड टेम्परेचर तक। तो मान लीजिए इस टेम्परेचर को मैं टी ओ बोल देता हूं, आउटर कहां का? वायर का आउटर, इंसुलेशन का नहीं, वायर का आउटर, ठीक है ना। तो मैं बोलता हूं इसे टी ओ, समझ आ रही बात? नाउ समझे। अब यहां का जो फ्लूइड का टेम्परेचर उसको टी इन्फिनिटी बोल देते हैं, बाहर का जो फ्लूइड का टेम्परेचर है वो टी इन्फिनिटी कहला लेता है। नाउ अब इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद कन्वेक्शन हुआ, ठीक है। मान लीजिए अभी मैं इंसुलेशन शीट की बात नहीं कर रहा हूं, ठीक है, इंसुलेशन शीट की बात अब मैं नहीं कर रहा हूं अभी। तो इसके बाद क्या हुआ? बाहर कन्वेक्शन हुआ, समझिएगा। यहाँ पे टी ओ है और उसके बाद जो है फिर कन्वेक्शन हुआ। फिलहाल इंसुलेशन शीट को भूल जाओ, फिलहाल ये भूल जाओ कि मैंने कोई इंसुलेशन शीट लगाई है, सिलेंडर है, सिलेंडर के बाहर एनवायरनमेंट है। तो यहाँ का टेम्परेचर बाहर का क्या है? टी इन्फिनिटी, ठीक है। अब यहाँ पे कन्वेक्शन हीट ट्रांसफर क्या होगा? वन अपॉन जो भी यहाँ का फ्लूइड का हमारा एच होगा, फ्लूइड का एच मान लीजिए एच है, तो वन अपॉन एच ए होगा। इतनी बात में किसी को कोई समस्या नहीं। एरिया क्या होगा? बाहर का कर्व्ड सरफेस एरिया, बाहर का कर्व्ड सरफेस एरिया आएगा, यहाँ पे क्या आएगा? टू पाई, टू पाई, बाहर का एरिया क्या है बच्चों? Outer area R two, two pi R two L, ठीक है, two pi R two L यही होगा। नाउ अब इसको समझ लो पहले, बाकी सारी कहानी समझ में आ जाती है। देखो अब इसको समझ लो, सिर्फ एक छोटा सा कंसेप्ट, ठीक है। टी आई से टी इन्फिनिटी बच्चों हीट ट्रांसफर हो रहा है, ये हमारा है conduction, conduction R conduction, conductive thermal resistance, convective thermal resistance, ये समझो। अब देखो conductive thermal resistance, thermal resistance क्या होता है बच्चों? थर्मल रेजिस्टेंस अपने आप में क्या है? रेजिस्टेंस है, रुकावट है, हीट ट्रांसफर को रोकने वाली रेजिस्टेंस है ना। थर्मल रेजिस्टेंस मतलब अपने आप में क्या है? हीट ट्रांसफर को रोकने वाली चीज है। भाई Q is equals to delta T upon R T H लिख रहे हैं, इसका मतलब क्या होता है कि थर्मल रेजिस्टेंस जितना ज्यादा होगा हीट ट्रांसफर उतना कम होगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है ना। तो थर्मल रेजिस्टेंस जितना ज्यादा होगा हीट ट्रांसफर, तो हम अगर इंसुलेशन लगा रहे हैं तो हमारा मेन मकसद क्या है? हमारा मेन मकसद है कि थर्मल रेजिस्टेंस बढ़े, है ना। इंसुलेशन लगा रहे हैं मतलब थर्मल रेजिस्टेंस बढ़े, थर्मल रेजिस्टेंस बढ़ेगा तो हीट ट्रांसफर रेट घटेगा, यही हमारा मेन इसमें उद्देश्य होता है ना। अब यहां पे बच्चों आपको समझना है, देखो कि हमारे पास फॉर्मूले हैं, जब हम कोई भी इंसुलेशन शीट चढ़ा रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं, वाइल, वाइल अप्लाइंग इंसुलेशन, किसमें अप्लाई करेंगे? आउटर रेडियस में, ऑन आउटर रेडियस। तो उससे क्या होगा बच्चों, आउटर रेडियस हमारा इंक्रीज ही होगा, है ना, उससे आउटर रेडियस हमारा इंक्रीज ही होगा। और area of exposure, हमारा बढ़ेगा, ठीक है। तो जब भी हम कोई शीट, इंसुलेशन या कोई भी शीट ऐड करेंगे तो उससे हमारा आउटर रेडियस बढ़ेगा और हमारा इंसुलेशन जो एरिया ऑफ एक्सपोजर है वो भी इंक्रीज करेगा। तो अगर हम यहाँ पे बेसिक सीधी देखें, अभी इंसुलेशन को भूल जाएं और सीधा देखें तो क्या होता है, हॉलो वाले एरिया में तो कन्वेक्शन होगा नहीं, हॉलो के अंदर से जो आ रहा है उस कन्वेक्शन को अभी नहीं ले रहे हैं हम, ठीक है, वो कोई दिक्कत नहीं है, अंदर कोई फ्लूइड है या क्या है, क्योंकि यहाँ पे मेटल वायर से जो हीट आ रही है, जो करंट फ्लो से हीट आती है ना, उसको ले रहे हैं हम लोग। वायर का केस ले रहे हैं तो वायर के अंदर कोई फ्लूइड थोड़ी ना फ्लो करता है, वायर के अंदर से जो हीट होती है जनरेट, वो वायर के हीट अप होने की वजह से होती है। जब करंट फ्लो करता है तो वायर हीट अप करती है, तो यहाँ पे एक सॉलिड वायर होती है एक्चुअल में, तो वायर हीट अप करती है और वो हीट ट्रांसफर आगे करती है, ठीक है ना। तो ये अंदर, इसलिए अंदर वाला कन्वेक्शन हमने नहीं लिया है, ठीक है ना, क्योंकि वहां पे कोई फ्लूइड फ्लो नहीं कर रहा है, वहां पे वायर हीट अप हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिए क्या बोल रहा हूं मैं, तो स्टार्टिंग में जब हम देखें तो आउटर रेडियस देखो हमारा ये है, आउटर रेडियस ये है, तो यहाँ आउटर रेडियस बढ़ रहा है मतलब कंडक्टिव रेजिस्टेंस जो है वो भी बढ़ रहा है, ठीक है। यहाँ हमारा आउटर रेडियस जो है वो नीचे है वन अपॉन में, आउटर रेडियस बढ़ रहा है तो मतलब हमारा कन्वेक्शन रेजिस्टेंस वो भी बढ़ रहा है। तो एक्चुअल में इन स्टार्टिंग में क्या होता है, ये हमारा जब हम लगाते हैं एरिया तो थर्मल कंडक्टिव रेजिस्टेंस हमारा बढ़ता है, मतलब कंडक्शन के थ्रू जो हीट ट्रांसफर होगा वो हमारा घटेगा। तो स्टार्टिंग में क्या है, थर्मल रेजिस्टेंस थ्रू कंडक्शन बढ़ता है। मैं वैल्यू मैथमेटिकली बता रहा हूं आपको, ठीक है ना। Are to बढ़ा तो ये वैल्यू बढ़ी, ठीक है, are to बढ़ा तो ये वैल्यू जो है वो घटी। समझ आ रही बात? अब देखो इंसुलेशन हम लोग लगा रहे हैं इसलिए कि ये दोनों वैल्यू बढ़े जिससे कि हीट ट्रांसफर रेट घटे, लेकिन स्टार्टिंग में इंसुलेशन लगाने में होता क्या है, कंडक्शन रेजिस्टेंस तो बढ़ता है लेकिन कन्वेक्टिव रेजिस्टेंस जो है वो घटता है। क्योंकि कन्वेक्टिव रेजिस्टेंस घटता क्यों है, क्योंकि आउटर रेडियस आप एरिया बढ़ाओगे, एरिया बढ़ाओगे तो हीट ट्रांसफर जितना ज्यादा सरफेस मिलेगा बाहर के फ्लूइड को, बाहर की एयर को, एनवायरनमेंट को, जितना ज्यादा एरिया मिलेगा हीट ट्रांसफर के लिए वो उतना हीट ट्रांसफर रेट को बढ़ा देगा। तो एरिया बढ़ रहा है तो हीट ट्रांसफर रेट बढ़ रहा है, इसलिए कन्वेक्शन रेजिस्टेंस जो है वो घट रहा है, जो रोक सकता था हीट ट्रांसफर। तो स्टार्टिंग में क्या होता है बच्चों, स्टार्टिंग में यह होता है कि इसका बढ़ना और इसका घटना, तो दोनों में अंतर क्या होता है कि इसका घटना ज्यादा तेजी से होता है एज कंपेयर टू इसका बढ़ने के। मतलब स्टार्टिंग में एक लिमिट तक आपने जैसे ही इंसुलेशन शीट चढ़ाई, ये इतना तेजी से, इतना तेजी से बढ़ता नहीं है जितना तेजी से ये घट जाता है। तो ऐसे में क्या होता है, ये याद रखिए ग्रेटर देन इनिशियली, इनिशियली ऐसा ही होगा, इनिशियली जब हम लेयर चढ़ाएँगे तो इनिशियली ऐसा ही होगा कि कंडक्शन इतना तेजी से नहीं बढ़ेगा, ठीक है ना। ऑन अप्लाइंग, ये याद रखिए, on, on applying insulation on outer radius. तो जैसे ही आउटर रेडियस में इंसुलेशन अप्लाई करते हैं तो आर कंडक्शन जो है वो बढ़ना शुरू होता है और आर कन्वेक्शन जो है वो स्टार्टिंग में घटना शुरू होता है, लेकिन, और हमेशा घटेगा ही, लेकिन इसका ब-, बढ़, घटना जो है वो ज्यादा है एज कंपेयर टू इसके बढ़ने के। तो ओवरऑल रिजल्ट क्या होगा? अगर ऐसा होगा तो ओवरऑल रिजल्ट क्या होगा? तो ओवरऑल रिजल्ट ये होगा बच्चों कि ओवरऑल थर्मल रेजिस्टेंस जो है वो हमारा घटेगा। तो इन दोनों को मिला के जो ओवरऑल रेजिस्टेंस आएगा वो घटेगा। भाई समझ लीजिए ना, ये हमारा 10 था, दोनों ही 10 मान लेते हैं, मानो ये हमारा 10 था, ये 10 था, ये 10 का 15 हुआ और ये 10 का 1 हो गया, ठीक है ना। तो ओवरऑल वैल्यू थी 20, लेकिन अब ओवरऑल वैल्यू क्या है 16। तो ओवरऑल रिजल्ट घट गया, ओवरऑल रिजल्ट घट गया, जिसके वजह से हीट ट्रांसफर रेट जो है इंसुलेशन लगाने के बावजूद भी बढ़ गया। समझ आ रही है बात? ये कंसेप्चुअल है बच्चों, ध्यान से समझो। तो ऐसे में हीट ट्रांसफर रेट जो है वो कम होने की जगह इंसुलेशन लगाने पे बढ़ गया। लेकिन फर्दर जैसे जैसे हम लेयर को और बढ़ाते रहेंगे, इस इंसुलेशन की लेयर की थिकनेस बढ़ाते रहेंगे, तो क्या होगा? On increasing further more thickness होगा क्या? On increasing thickness of insulation, on further increase in thickness of insulation क्या होगा? अगर हम और थिकनेस ऑफ इंसुलेशन बढ़ाते हैं तो ऐसे में धीरे धीरे जो है अब ये इसकी डोमिनेंसी बढ़ने लग जाएगी। मतलब कंडक्शन जो है उसका बढ़ना और कन्वेक्शन का घटना, दोनों में क्या अंतर आ जाएगा कि कंडक्शन का बढ़ना जो है वो ज्यादा तेजी से हो जाएगा एज कंपेयर टू कन्वेक्शन के घटने के। तो आर कन्वेक्शन इतना घट नहीं रहा होगा जितना आर कंडक्शन बढ़ रहा होगा। तो आर कंडक्शन बढ़ रहा है तो मतलब हीट ट्रांसफर थ्रू कंडक्शन जो है वो घट रहा होगा, है ना। हीट ट्रांसफर थ्रू कंडक्शन जो है वो घट रहा होगा। तो ऐसे में बच्चों, ऐसे में ओवरऑल रिजल्ट क्या आ जाता है? ओवरऑल जो है वो ये आ जाता है, भाई जब बड़ा ये था तो ओवरऑल इसकी साइड था घटने वाली साइड में, जब बड़ा ये हो गया तो ओवरऑल इसकी साइड आ जाएगा। तो ओवरऑल जो है थर्मल रेजिस्टेंस हमारा टोटल वो बढ़ने लग जाएगा, और थर्मल रेजिस्टेंस बढ़ने लग जाएगा तो हीट ट्रांसफर रेट जो है, रेट जो है वो घटने लग जाएगा। सिंपल। तो यही बेसिक फंडा होता है, ठीक है ना, यही बेसिक फंडा होता है बच्चों हमारे इंसुलेशन में। तो इसका मतलब अब हमें एक चीज क्लियर है कि जब हम इसका ग्राफ बना के देखें, ठीक है ना, जब हम इसका ग्राफ बना के देखें कि भाई ओवरऑल हमें क्या देखने को मिल रहा है, तो आप ग्राफ बना के देखेंगे इसके आउटर रेडियस, आउटर रेडियस और हीट ट्रांसफर रेट के बीच में, आउटर रेडियस और हीट ट्रांसफर रेट के बीच में, तो आपको ग्राफ कुछ ये नजर आएगा कि स्टार्टिंग में आपका क्या हो रहा था, जैसे जैसे आउटर रेडियस बढ़ रहा था हीट ट्रांसफर रेट कम होने की जगह बढ़ रहा था, लेकिन एक लिमिट आई, उसके बाद हीट ट्रांसफर रेट जो आपका घटना शुरू हो गया, ठीक है ना। तो इसीलिए हमें ये याद रखना है कि बच्चों जब भी किसी में इंसुलेशन शीट चढ़ाते हैं तो वो कितनी रेडियस तक चढ़नी चाहिए, कितनी रेडियस तक उस आउटर रेडियस को हमें कितना बड़ा करते रहना चाहिए, यह हमें जानना जरूरी है कि वो उतनी थिकनेस को क्रॉस कर जाए। जब तक वो उस थिकनेस को क्रॉस नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पे हीट ट्रांसफर रेट क्या हो गया, मैक्सिमम हो गया, लेकिन उसके बाद घटना शुरू हो गया। तो हमें अगर इंसुलेशन लगाने पे हम चाहते हैं कि हीट ट्रांसफर रेट घटे, ऑब्वियसली बात है इंसुलेशन लगाई तभी रहे जो हीट ट्रांसफर घटे, तो अगर वो चाहते हैं हम वो घटे तो ऐसे में इस रेडियस को क्रॉस करना जरूरी है। तो that's why this is called critical radius, that value is called critical radius. तो मतलब हमारे इंसुलेशन के लिए वैल्यू होनी चाहिए वो इस क्रिटिकल रेडियस से ज्यादा होनी चाहिए, ठीक है ना। तो for insulation, insulation the outer radius should be, should be more than critical radius, more than critical radius. तो ये जो है वो क्रिटिकल रेडियस से ज्यादा होना चाहिए, ठीक है ना। ये कंसेप्ट इंपॉर्टेंट है बच्चों, कई बच्चों को समझ में नहीं आता है ये, इसलिए मैंने यहाँ पे पूरा पूरा डिस्कस कर लिया, ठीक है। नहीं तो आपको अल्टीमेटली फिर क्या याद रखना है, आपको सिर्फ और सिर्फ इतना याद रखना है कि हमारा अगर कोई केस आता है तो ये क्रिटिकल रेडियस की वैल्यू क्या होती है, आपको सिर्फ और सिर्फ इतना याद रखना है। समझे बात, ठीक है ना। तो क्रिटिकल रेडियस की वैल्यू हमारी क्या यूज होगी, आप सिर्फ और सिर्फ इतना याद रखेंगे अलग-अलग केस के लिए, जो कि मैं आपको बता देता हूं, ठीक है ना। समझ गए ना ये कंसेप्ट? मैं हट जाऊं स्क्रीन से एक बार, लो जी मैं हट गया। नाउ बहुत मजेदार कंसेप्ट है बच्चों, और बहुत बार आपसे पूछा जाता है, कहीं स्किल टेस्ट में पूछा जाता है, क्योंकि बच्चों को इसकी डेप्थ जो है वो पता नहीं होती है, ठीक है ना। ठीक है, नाउ, नाउ अब यहाँ पे याद रखिए। अब आप ये भी कह सकते हैं सर इंसुलेशन लगाने के बाद भी कन्वेक्शन क्यों बढ़ रहा है? भाई कन्वेक्शन को तुम्हारी कंडक्टिविटी से थोड़ी ना मतलब है। कन्वेक्शन का फॉर्मूला क्या है? Q is equal to H A delta T. उसे H fluid की प्रॉपर्टी से मतलब है, एरिया से मतलब है। एरिया बढ़ेगा तो वो कन्वेक्शन रेट बढ़ेगा बढ़ेगा, इसलिए हमने थर्मल कन्वेक्टिव रेजिस्टेंस को कम ही किया है, क्योंकि कन्वेक्शन रेट तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तो यहां भी कम किया, वहां भी कम किया है, लेकिन उसका कम होना कितना है उस पर डिपेंड करेगा हीट ट्रांसफर रेट। तो कम होना जब ज्यादा था कंडक्शन के ज्यादा होने से, तो यहाँ पे हीट ट्रांसफर रेट बढ़ ही रहा था, लेकिन जब कम होना जो है वो कम है एज कंपेयर टू कंडक्टिव के बढ़ने से, तो तब वो अपने आप ही कम हो गया हीट ट्रांसफर रेट। तो ये चीज समझनी है बेस। तो यहाँ पे याद रखिए सिंपल कि जब हम सिलेंडर की बात करते हैं, सिलेंडर और वायर, क्योंकि वायर की शेप सिलेंडर की लेंगे ना, तो तब ये क्रिटिकल रेडियस की वैल्यू जो है बच्चों के बाय एच होती है। बस एक चीज याद रखना है, एच हमारा फ्लूइड होगा जो बाहर फ्लूइड होगा, और के जो है हमारा that is के ऑफ इंसुलेशन, ये कभी भी मेटल का मत पुट कर देना, ठीक है ना। That K is for K for insulation, ये कंडक्टिविटी इंसुलेशन की होनी चाहिए, ये नहीं कि वायर की कंडक्टिविटी पुट कर दिया आपने वहाँ, इंसुलेशन की जो शीट चढ़ा रहे हो उसकी कंडक्टिविटी यहाँ पे होनी चाहिए, ठीक है ना। ऐसे ही जब हम स्फीयर की बात करेंगे, ठीक है, हॉलो स्फीयर की बात करेंगे, तो अगर स्फीयर में चढ़ा रहे हैं हम लोग तो याद रखिए तब क्रिटिकल that is two K by H, और के ये इंसुलेशन का ही रहेगा। ये चीज ध्यान रखनी बच्चों। बहुत बार हम लोग गलती करते हैं, हमें बोलेगा वो वायर की कंडक्टिविटी इतनी है और इंसुलेशन शीट हमने चढ़ाई इतनी कंडक्टिविटी की, आपने वायर की पुट कर दिया, पे सब गलत हो जाएगा, ठीक है ना। That is, ये हम डेरिवेशन से ही निकालते हैं रिलेशन। तो मेनली आपके पेपर में सिर्फ ये पूछा जाता है, सिर्फ ये, लेकिन जब तक आपको इसका कंसेप्ट ही नहीं पता तब तक ये सिर्फ याद करने वाली चीज है। क्लियर है, ठीक है ना। तो ये चीज ध्यान रखिए बच्चों। तो इसीलिए कभी-कभी हम पे न्यूमेरिकल भी आते हैं कि ऐसा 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 केस है, हमने इंसुलेशन शीट चढ़ाई, बताइए क्या होगा। तो पहले आप करोगे अच्छा सिलेंडर का केस है, सिलेंडर के केस से आप क्रिटिकल रेडियस निकाल लोगे, सिलेंडर के केस से आपने क्रिटिकल रेडियस निकाल लिया। जब क्रिटिकल रेडियस निकाल लिया, अब आप उस केस के हिसाब से उसकी रेडियस की वैल्यू निकालोगे कि आउटर रेडियस की वैल्यू कितनी है। आउटर रेडियस की वैल्यू अगर क्रिटिकल रेडियस से कम आई तो आप कहोगे कि हीट ट्रांसफर रेट अभी बढ़ेगा, ठीक है। लेकिन अगर आउटर रेडियस की वैल्यू आपकी क्रिटिकल रेडियस से, अ, ज्यादा आई तो आप कहोगे अब हीट ट्रांसफर रेट घटेगा, सिंपल, ठीक है। और अगर आपकी बढ़ते हुए की तरफ आई तो आप बोलोगे कि एक लिमिट तक बढ़ेगा फिर घटेगा। तो ये सिंपल से बेसिक सी चीजें हैं जिससे आप आराम से कंपेयर करके बता सकते हो कि आपका आउटर रेडियस क्या आया है और क्रिटिकल रेडियस के हिसाब से वो वैल्यू क्या है। क्लियर है बच्चों, समझ आ गई इतनी बात, ठीक है ना। तो that's all about my side. बाकी कुछ कंसेप्ट ऐसे हैं जो मैं आपको ऑब्जेक्टिव के टाइम पे भी कवर करूंगा, क्योंकि कुछ ऑब्जेक्टिव लूंगा जैसे थर्मल डिफ्यूजिविटी वगैरह, ये सब मैं यहाँ ना बता के आपको वहां पे भी बता दूंगा। क्लियर? तो चलिए मिलते हैं दिन में, थैंक यू वेरी मच, एक बजे, ठीक है। और आज शाम को आपकी स्पेशल क्लास भी है थ्योरी ऑफ फेलियर्स के ऊपर, ठीक है। जो थ्योरी ऑफ फेलियर्स हमारे दो बचे हैं उनको भी हम लोग कवर करेंगे। Thank you.